Hello hello good evening student. तो आज हम देखने वाले SETS RELATION AND FUNCTION ये टॉपिक, ठीक है। तो ऑलरेडी मैंने बोला था SETS RELATION FUNCTION ये बहुत इजी टॉपिक है कंपेरेटिवली। अगर आप देखोगे तो बाकी सब मतलब जो बाकी टॉपिक्स हैं उनसे कंपेरेटिवली, उससे कंपेरेटिवली इजी भी है। एंड, uh, इसका अगर आप वेटेज देखोगे तो तीन से चार क्वेश्चंस मिनिमम आ सकते हैं, ठीक है ना। तो तीन से चार क्वेश्चन आप इससे एक्सपेक्ट भी कर सकते हो। और ये स्कोरिंग टॉपिक है, मतलब अगर आप देखोगे, अगर आप इजी टॉपिक्स के लिए ये कर रहे हो, इजी टॉपिक्स के लिए अगर आप टारगेट कर रहे हो तो ये बहुत इजी वाला टॉपिक है, ठीक है। कुणाल, कुणाल पूछ रहे हैं sir previous year question. Kunal, मैंने हमारा जो Qstudy ऐप है ना, Qstudy ऐप है, वहाँ पे मैंने प्रीवियस ईयर का जो 2019 का क्वेश्चन पेपर है, सॉरी हाँ 2019 का, वो अपलोड भी किया और उसका सोल्यूशन का वीडियो भी अपलोड किया हुआ है, तो आप वहाँ से चेक कर सकते हो। और हमारा जो टेलीग्राम चैनल है Conqueror Academy का, उस पर भी।
Hello, hello, can you hear me? सबको आवाज आ रहा है अभी? हेलो, आवाज आ रहा है सबको? Okay okay, thank you, no issue, no issue. Okay, will start now, will continue. Sorry for this inconvenience, ठीक है, टेक्निकल एरर हो गया था कुछ। Okay okay, no issue. So SETS की बात कर रहे थे हम यहाँ पे, ठीक है ना। तो set is well defined object बोल रहा था मैं, ठीक है ना। Set is nothing but well defined collection of object है। तो देखो यहाँ पे 1 2 3 बोला हुआ है, तो फर्स्ट 5 नेचुरल नंबर बोल दो या फर्स्ट 7 नेचुरल नंबर्स बोल दो, या आप कुछ भी बोल सकते हो। जैसे क्लासरूम है, क्लासरूम में जो जो ऑब्जेक्ट रखे उनका कलेक्शन हो गया, ठीक है। हाँ ना देखो यहाँ पे जो दिया है, देखो 1 2 3 दिया हुआ है। तो देखो 1, अभी इसमें देखो एक इंपॉर्टेंट चीज है, 1 is in A, 1 is element और मेंबर ऑफ ए, ठीक है ना। यहाँ पे आप क्या बोल सकते हो, 1 जो यहाँ पे ए का एक मेंबर है और एलिमेंट है। तो डिफाइन कैसे करते हैं हम, 1 बिलोंग्स टू ए, ठीक है ना। ये जो साइन है ये किसका होता है, बिलोंग्स का होता है, ठीक है ना, ये होता है बिलोंग्स का। और उसके बाद एक सबसेट होता है, सबसेट पता है आपको, मतलब आगे एक्सप्लेन भी करने वाला हूँ, ठीक है। सबसेट क्या होता है, उससे ही कुछ एलिमेंट लेके अगर मैं कोई सेट बना देता हूँ तो उसे क्या बुलाते हैं हम, सबसेट बुलाते हैं। जैसे देखो मैंने बी में क्या लिख दिया, ओनली 3 लिख दिया, तो 3 देखो, और जो सबसेट होता है वो करली ब्रैकेट में लिखा जाता है, बहुत बच्चों को इसमें कंफ्यूजन होता है, ठीक है। तो सबसेट करली ब्रैकेट में डिफाइन किया जाता है, तो 3 यहाँ पे सबसेट है, तो सबसेट के लिए यूज करते हैं हम, जैसे B is a subset of A, अगर यू को मैं ऐसे हॉरिजॉन्टल लिख दूं तो ये सबसेट का साइन बन जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका, जो 3 है ना, ये करली ब्रैकेट में 3 is a subset of A, 4 does not belongs to A, 4 is not element of A, ठीक है। 4 यहाँ पे ए का एलिमेंट ही नहीं है, और 1 बिलोंग्स टू क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा, 1 बिलोंग्स टू क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। तो ये इंपॉर्टेंट साइन है, 1 बिलोंग्स टू, अगर एलिमेंट है तो बिलोंग्स टू होता है, अगर सबसेट है तो मतलब वो क्या होता है, B is a subset of A होता है, ठीक है ना। सेट होता है कोई तो किसी और का क्या होता है, सबसेट होता है। ये कभी लिख के नहीं आएगा, ठीक है ना। अगर ऐसा कोई लिख के आता है कि, अ, सेट मतलब यहाँ पे curly bracket of 3 is a subset और is a belongs to A, ये टोटली क्या हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा। Does not belongs to A भी क्या हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा। इसको क्या है, सबसेट ऑफ ए और not subset of A, not subset of A में ऐसे लाइन आ जाता है। तो ये दोनों ही पॉसिबिलिटी उसमें, ठीक है, और कुछ पॉसिबिलिटी नहीं उसमें, ठीक है। आगे कंटिन्यू करते हैं।
देखो अभी सेट्स एंड सबसेट अभी जो बात हुई थी हमारी, सबसेट में मैंने ऑलरेडी बोला था कि आप क्या कर लो, कोई एक बड़ा सेट है उसमें से कोई कुछ एलिमेंट लेके कोई नया सेट बना दो। जैसे देखो ये one two three up to कहाँ तक लिख दिया मैंने, टेन तक लिख दिया, ठीक है। फर्स्ट टेन नेचुरल नंबर है, और मैंने बोला कि first, first ten even number बोल दो, मतलब जो टेन तक इवन नंबर ऐसे लिख दो, टू फोर सिक्स एट, ठीक है। तो टू फोर सिक्स एट जो है, ये सेट जो बी है, ये क्या हो जाएगा, ए का क्या हो जाएगा, सबसेट हो जाएगा। क्या हो जाएगा, सबसेट। ये कंसेप्ट बोला हुआ है, ज़्यादा कुछ नहीं है, बहुत ईजी वाला कंसेप्ट है, तो इस पर ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे हम, ठीक है। अभी देखो रिप्रेजेंटेशन ऑफ सेट, ये दो टाइप्स होते हैं, एक होता है सेट बिल्डर फॉर्म, एक होता है रोस्टर फॉर्म, ठीक है ना। सेट बिल्डर फॉर्म और रोस्टर फॉर्म। तो रोस्टर फॉर्म मतलब सिंपल सिंपल सीधा दिया जाता है कि जो भी एलिमेंट है उनको लिखा जाता है। जैसे देखो यहाँ पे वन दिया है, फोर दिया हुआ है, नाइन दिया हुआ है, सिक्सटीन एंड ट्वेंटी फाइव। तो आपको ये क्लियर है कि ये जो एलिमेंट्स दिए हैं सेट ए में, दे आर स्क्वायर्स है। तो इनको डिफाइन कैसे करते हैं, इन टर्म्स ऑफ एक्स है। क्या जाता है, सेट एक्स है, बट एक्स को आगे डिफाइन करना होता है, तो क्या डिफाइन करेंगे आप, ये जो एक्स है इसको क्या लिख दिया, देखो मैंने जैसे x is equal to n square where n belongs to natural number. अभी देखो ये भी कंडीशन है कि नेचुरल नंबर तो इन्फिनिटी तक है, तो ये आगे क्या लिख दिया फिर मैंने, n is less than equal to five, ये हो गया डेफिनेशन, ठीक है ना। या एन लेस देन सिक्स, दोनों भी सही है, less than equal to five भी सही है क्योंकि फाइव इंक्लूड हो रहा है, लेस देन सिक्स तक अगर मैं बोल रहा हूँ तो छः के नीचे वाले, छः इंक्लूड नहीं होगा उसमें, ठीक है ना। यहाँ तक क्लियर है। हाँ सेम थिंग यहाँ पे देखो ये सेकंड वाला दिया one by two, two by three, three by four, four by five, तो ये भी सेम है। कमल कोऑर्डिनेट का ऑलरेडी एक वीडियो हो चुका है कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री के ऊपर, आप लाइव वीडियोस लेक्चर जो है पूरा चेक कर लीजिए, उसमें कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का क्वेश्चन करवाया हमने, ठीक है। कोऑर्डिनेट हुआ है, बस अपना अभी जो बचा हुआ है ना वो लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन एक बचा हुआ है, डिफरेंशियल इक्वेशन एंड प्रोबेबिलिटी एक बचा हुआ है, ठीक है। तो 22 के पहले मैं दोनों वीडियोस कवर कर दूंगा और एक बार एक रिवीजन का वीडियो भी करवा दूंगा पूरे टॉपिक्स का, तो आप टेंशन मत लीजिए, उसमें पूरे टॉपिक्स कवर करने का ट्राई करूंगा मैं, ठीक है। और एग्जाम, एग्जाम स्ट्रेटेजी के बारे में भी बात करेंगे हम। आगे चलते हैं अभी। देखो अभी सबसे बड़ा सेट होता है जो रियल नंबर। देखो रियल नंबर क्या होता है, कोई भी नंबर आप लिख सकते हो, जो भी नंबर आपको पता है, आपने सुना है, आप लिख सकते हो, आप ये कर सकते हो, तो वो क्या होता है आपका रियल नंबर। तो ईच एंड एवरी नंबर आपको जो पता है वो हमेशा क्या होता है, रियल नंबर होता है, ठीक है। तो just think all the numbers you know, जो भी नंबर आपको पता है all numbers are real number. आप पाई लिख देते हो, पाई भी एक रियल नंबर है। आप थ्री बाई टू लिख दो, ये एक रियल नंबर है। आप माइनस हंड्रेड लिख देते हो, ये रियल नंबर है। आप कुछ भी लिख देते हो, कुछ भी बोल सकते हो, हर एक नंबर कितना भी बड़ा नंबर बोल देते हो, जैसे two, two into ten raise to मैंने थाउजेंड बोल दिया, बहुत बड़ा नंबर हुआ actually, two into ten raise to thousand हुआ, ठीक है ना, ऐसा कुछ, ठीक है। तो ये बहुत बड़ा नंबर है, ये भी एक क्या आ जाएगा, रियल नंबर आ जाएगा, ठीक है। ये भी क्या आ जाएगा, रियल नंबर। तो रियल नंबर एक सबसे बड़ा सेट है।
तो रियल नंबर अगर सबसे बड़ा सेट है, देखो ये नोटेशंस यूज करता है तो इतना जरूरत नहीं पड़ेगी इसकी, बट हमें पता होना चाहिए। एन फॉर नेचुरल नंबर होता है, W for whole number, Z for integer, Z plus होता है तो पॉजिटिव इंटीजर है, जेड माइनस निगेटिव इंटीजर है, Q for rational number, R for real number, ये नाइन टेंथ में ही हुआ है अपना, ठीक है। सी फॉर कॉम्प्लेक्स नंबर होता है, तो कॉम्प्लेक्स नंबर को आप इग्नोर कर दीजिए क्योंकि आपके सिलेबस में बिल्कुल ही नहीं है। बिलोंग्स टू है, ये डज नॉट बिलोंग्स टू अभी बोला था, और देर एग्जिस्ट होता है। देर एग्जिस्ट मतलब फॉर सम वैल्यूज के लिए होता है, ठीक है ना। देर एग्जिस्ट अगर मैं बोलता हूँ तो फॉर सम वैल्यूज होता है, तो मैथमेटिकल नोटेशन ही है। देखो ये चार्ट बना हुआ है, बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे देखो सबसे बड़ा सेट अभी मैंने बोला रियल नंबर का होता है, सबसे बड़ा सेट कौन सा होता है, रियल नंबर। तो रियल नंबर के नीचे रियल नंबर जो भी नंबर्स पता है आपको, ठीक है ना, माइनस इन्फिनिटी से बीच में जीरो आ जाएगा और लास्ट तक कहाँ तक आएगा, इन्फिनिटी तक। देखो बहुत बच्चों को कंफ्यूजन होता है कि रियल नंबर मतलब जो होल नंबर है ना, ऐसे वन टू थ्री वैसे ही लेने इंटीजर जैसे, नहीं। देखो अगर आप जीरो टू वन के बीच में भी लेते हो या वन के टू, वन एंड टू के बीच में भी लेते हो तो वो भी इन्फानाइट रियल नंबर है, ठीक है ना, इन्फानाइट रियल नंबर्स आते हैं। देखो वन पॉइंट वन आता है, one point one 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 आता है, one point zero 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 one two आता है। तो ये सब किसके बीच में आ रहा है, वन एंड टू के बीच में, और ये सब क्या है, रियल नंबर्स है। तो रियल नंबर बहुत बड़ा सेट है, ठीक है, तो उसमें बहुत नंबर्स आते हैं। फिर रैशनल नंबर जो है पी बाई क्यू के फॉर्म में जो भी रिप्रेजेंट कर पाते हैं, मतलब रेशो में, और इरेशनल मतलब क्या होते हैं, जो रिप्रेजेंट नहीं कर पाते, जैसे रूट थ्री देखो, वो, अ, रिपीटिंग वाले जो होते हैं ना, अ, मतलब वन पॉइंट थ्री टू समथिंग ऐसा चलता रहता है। देखो रूट थ्री की वैल्यू पता होगा ना, थ्री पॉइंट वन फोर, और ये इन्फिनिटी तक आगे चलता रहता है। रूट फाइव देखो या रूट सेवन देखो, ठीक है ना, या रूट इलेवन, ये सब क्या होते हैं, इरेशनल नंबर्स होते हैं। अभी देखो रैशनल नंबर तो यहाँ पे इरेशनल नंबर तो यहीं पे खत्म हो गया। रैशनल वापस क्या होता है, फ्रैक्शन एक आता है, इंटीजर भी आता है, ठीक है। तो मान लो जैसे मैंने वन से फाइव तक नंबर लिख दिए तो बीच में टू थ्री फोर एंड ये आ जाएँगे, ठीक है। तो one two three four five ये सब क्या है, इंटीजर्स है। बट वन एंड टू के बीच में जितने भी पॉइंट में नंबर आएँगे ना, वो क्या आ जाएँगे तुम्हारे, फ्रैक्शन वाले आ जाएँगे। समझ में आ रहा है ना। जैसे देखो वन पॉइंट वन ये फ्रैक्शन है, वन पॉइंट फाइव ये भी फ्रैक्शन है, तो बीच वाले सब फ्रैक्शन है, और बचे जो भी क्या आ जाएँगे, देखो वन टू थ्री इंटीजर है, ये निगेटिव में भी चलेगा system, minus two minus three minus four. तो देखो minus two minus three minus four minus five ये सब इंटीजर्स है। बट अगर मैं minus four to minus five के बीच में कुछ ले रहा हूँ, देखो minus four point five minus four point six, तो ये सब क्या आ जाएँगे तुम्हारे, ये जो नंबर्स है दे क्या आ जाएँगे, फ्रैक्शन में आ जाएँगे। क्लियर है। तो इंटीजर्स में भी वापस उन्होंने निगेटिव एंड पॉजिटिव इंटीजर्स बोल दिया या होल नंबर बोला हुआ है। तो निगेटिव इंटीजर्स मतलब क्या हो जाएगा, देखो तुम्हारा minus infinity minus one minus three minus two and minus one तक आ जाएगा। Whole number starts with zero, always keep in mind, zero one two three and so on कहाँ तक जाता है, इन्फिनिटी तक, मतलब जीरो से स्टार्ट होता है, फिर उसमें जीरो उन्होंने अलग से कर दिया, और अगर मैं वन से काउंटिंग लेता हूँ तो वो आ जाता है अपना नेचुरल नंबर, ठीक है ना। अगर मैं वन से काउंटिंग स्टार्ट कर देता हूँ तो क्या हो जाता है मेरा नेचुरल नंबर। बहुत ही सिंपल सा कंसेप्ट है, पता होना चाहिए बट आपको, ठीक है। आगे चलते फिर अभी तो सबसेट ऑलरेडी बोला हुआ है, वापस एक स्लाइड आया हुआ है, आप देख लो, ठीक है ना। सबसेट के लिए हम ये सिंबल यूज करते हैं, ठीक है, सबसेट के लिए ये वाला यूज करते हैं। आगे चलेंगे फिर, देखो अभी टाइप्स ऑफ SETS की बात कर रहे हैं। टाइप्स ऑफ सेट में तीन SETS आते हैं, एक तो फाइनाइट है, एक इनफाइनाइट है और एक क्या आता है, एम्प्टी SETS आता है। तो finite, infinite and empty set तीनों चीज दिए हुए हैं यहाँ पे। तो फाइनाइट मतलब क्या है कि जिसमें आप क्या कर सकते हो, नंबर्स काउंट कर सकते हो, जिसमें नंबर्स क्या कर सकते हो आप, काउंट कर सकते हो। इनफाइनाइट मतलब जिसमें काउंट नहीं कर सकते हो। देखो जितने ऊपर SETS थे अपने, रियल नंबर का था, नेचुरल नंबर का था, होल नंबर का था, इंटीजर का था, all sets are infinite set है। देखो इसमें इतने नंबर्स है, आप काउंट ही नहीं कर सकते हो। All sets are infinite set. Where finite set कौन से होते हैं, what are the finite sets, कि जो आप काउंट कर सकते हो, ठीक है ना। जैसे मैंने फर्स्ट टेन नेचुरल नंबर्स बोल दिए, काउंट कर सकते हो। इंग्लिश अल्फाबेट बोल दिए, ठीक है, इंग्लिश अल्फाबेट बोल दिए, कितने आ जाएंगे, A comma B comma C up to क्या आ जाता है, लास्ट में जेड आ जाएगा, ठीक है ना। इसको कि जेड से रिप्रेजेंट किया हमने। तो ए बी सी डी मतलब ट्वेंटी सिक्स अल्फाबेट से, तो मेरा एन ऑफ जेड, देखो number of elements in Z, इसे एन लिखते हैं, ठीक है ना। एन ऑफ जेड कितना हो जाएगा, ट्वेंटी सिक्स हो जाएगा, ठीक है। बट यही अगर मैं एन ऑफ नेचुरल नंबर लिखता हूँ तो क्या आ जाता है, इन्फिनिटी आ जाता है। तो एन ऑफ नेचुरल अगर इन्फिनिटी तो इन्फाइनाइट सेट हुआ, ये फाइनाइट हुआ। उसके बाद आता है कि एम्प्टी सेट। एम्प्टी सेट मतलब जिसमें एक भी एलिमेंट नहीं है, ठीक है ना। उसको जनरली ऐसे करली, ओपन करली ब्रैकेट से डिनोट किया जाता है या फाइव से डिनोट किया जाता है। तो जिसमें एक भी एलिमेंट नहीं है उसे क्या बुलाएंगे, एम्प्टी सेट। तो उन्होंने एग्जांपल दिया, देखो x is the natural number less than one, one से जो भी छोटे नेचुरल नंबर है वो सेट किसका है, ए का है। तो एम ऐसा कोई नेचुरल नंबर ही नहीं ना जो वन से पॉसिबल है। सबसे छोटा नेचुरल नंबर क्या है, वन है। सबसे छोटा नेचुरल नंबर क्या, वन है। वन से छोटा क्या होगा और कुछ नहीं ना, तो वही बोला हुआ है यहाँ पे, ठीक है ना। तो उसमें कुछ नहीं आएगा। जैसे देखो रियल रूट्स, अभी आपको कितने लोगों को समझ में आएगा पता नहीं, बट फिर भी देख लो यहाँ पे, ये डिफाइन कर दिया मैंने x where x square, x is, x is where x is root of, root of real root, हाँ, real root of, real root of x square plus x plus one equals to zero, ठीक है। क्वाड्रेटिक का अगर आपको थोड़ा बहुत अच्छा नॉलेज होगा तो देखो x square plus x plus one जो है एक क्वाड्रेटिक है जिसके रूट्स पॉसिबल ही नहीं है, रियल रूट्स पॉसिबल नहीं है। तो यहाँ पे उन्होंने क्या बोला, x is the real root of, x is the real root of x square plus x plus one. तो रियल रूट पॉसिबल ही नहीं है तो बी में कुछ आएगा नहीं, मतलब बी एक्चुअल में बोला क्या है, एम्प्टी सेट है। बस लिखने का तरीका अलग है, मतलब एग्जाम में आपको ऐसा सीधा लिख के कभी नहीं आएगा, ऐसे तरीके से लिख के आएगा, ठीक है। तो इसके लिए आपको उसका नॉलेज होना इंपॉर्टेंट है। आगे चलते हैं, नाउ टाइप्स ऑफ सेट, ये भी एक इंपॉर्टेंट है, जल्दी जल्दी कर देते। देखो एम्प्टी सेट अभी बात हुई थी हमारी, इसमें कोई नहीं होता। सिंगलटन सेट मतलब जिसमें एक ही एलिमेंट है, लाइक ये लिख दिया मैंने टू, एक ही सिंगल एलिमेंट है ना, तो क्या हो जाएगा सिंगलटन। फाइनाइट इनफाइनाइट की बात हो चुकी है। अभी इक्वल SETS, इक्वल SETS मतलब अगर मैं दो सेट्स लिख रहा हूं और दोनों में नंबर ऑफ एलिमेंट्स भी सेम है और मेंबर भी सेम है, दोनों चीजें इंपॉर्टेंट है, ध्यान दो यहाँ पे, ठीक है ना।
और साइमल्टेनियसली देखो मैंने स्टार्टिंग में जब स्टार्ट किया ना स्टार्ट, उसमें है ना एक लिंक दिया हुआ है व्हाट्सएप का, तो उस लिंक पे सब लोग है ना क्लिक करो और वो व्हाट्सएप ग्रुप कनेक्ट करो। ये बस इसलिए बनाया है कि जब आपका एग्जाम हो जाएगा 28 को तो आप, आप मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन पोस्ट कर सकते हो और उसके बाद जल्दी से जल्दी मैं आपको सोल्यूशन प्रोवाइड करूँ आंसर की के साथ। तो इससे आपको मतलब एक आइडिया हो जाएगा कि आपको कितने मार्क्स आ रहा है और एक मतलब आप इमेजिन कर सकते हो कि कितना आपने किया था और क्या किया था, ठीक है। तो सब लोग जितने लोगों को पॉसिबल है प्लीज़ वो लिंक क्लिक कीजिए और व्हाट्सएप ग्रुप पे कनेक्ट कीजिए, ठीक है। नेक्स्ट क्या बोल रहा था मैं, इक्वल सेट्स की बात कर रहा था। देखो एग्जांपल देता हूँ मैं, ए लिख रहा हूँ मैं one comma two comma three comma four comma five और एक सेट बी दिया है मैंने। इसको कैसे डिफाइन किया, x where x is belongs to natural number और बोला है कि x is less than equal to five। देखो सेकंड जो डेफिनेशन बोली है बी का, उन्होंने क्या बोला है कि x दिया हुआ है और x एक नेचुरल नंबर है जो कि 5 और 5 से छोटा है। तो हमें पता है 5 और 5 से छोटे नेचुरल नंबर्स कौन से हैं, 5 और 5 से छोटे natural number 1 2 3 4 5, तो हो जाएगा बी भी वही बता रहा है और ए भी यही बता रहा है, तो इसमें नंबर ऑफ एलिमेंट्स भी सेम है, मतलब n of A is equal to n of B है, ठीक है। नंबर ऑफ एलिमेंट्स दोनों में क्या है, सेम आ रहा है। देखो इसमें इक्वल सेट्स में यही इंपॉर्टेंट चीज है कि दोनों के एलिमेंट्स जो नंबर ऑफ एलिमेंट्स है वो भी सेम होने चाहिए और अंदर वाले जो एलिमेंट्स है, मतलब इसमें 1 2 3 4 5 है और इसमें भी क्या आ रहा है 1 2 3 4 5, वो भी सेम होने चाहिए। Then only called as a equal set, तभी उनको क्या बुलाएँगे, equal set. But what is equivalent then? Equivalent के लिए बस ये कंडीशन है कि दोनों के नंबर ऑफ एलिमेंट सेम होने चाहिए। जैसे आपका वो होता है ना ट्रायंगल में इक्वल, कौन से होते हैं, कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल एक होता है और उसके बाद कौन सा आता है तुम्हारा सिमिलर ट्रायंगल्स होता है, वैसे टाइप है, ठीक है ना। तो इक्विवेलेंट सेट मतलब क्या होता है कि सेट ए दिया मान लो, set A is A B C और सेट बी दिया है मुझे, सेट बी दिया है 1 2 3। देखो अभी ये तो क्लियरली है कि सेट ए और बी इक्वल नहीं है, मतलब दोनों के एलिमेंट सेम है ना, but n of A is equal to क्या दिया आपको, एन ऑफ बी दिया हुआ है, ठीक है। N of A is equal to क्या गिवन दिया है, एन ऑफ बी। तो इससे क्या क्लियर हो जाएगा कि number of elements in A are equals to number of elements in B. Clear है। तो दोनों के एलिमेंट्स अगर सेम है then they are called as a equivalent sets, then उनको क्या बुलाएँगे हम, इक्विवेलेंट सेट्स। और इक्वल के लिए क्या चाहिए, अंदर वाले एलिमेंट्स भी सेम चाहिए। यूनिवर्सल सेट मतलब क्या होता है, सबसे बड़ा सेट अगर डिफाइन किया होता है, बस वो पता होना चाहिए आपको। सबसेट, सबसेट तो अभी ऑलरेडी बात हुई थी। प्रॉपर सबसेट मतलब क्या होता है, समटाइम्स जो सबसेट है वो गिवन सेट्स के इक्वल होता है, ठीक है। सुपर सेट मतलब जो जिसका सबसेट लिया, जैसे देखो दो चीजें बताता हूँ, A is a subset of B है, तो बी को मैं बुलाता हूँ सुपर सेट और ए को बुलाता हूँ प्रॉपर सबसेट, इतना ही डिफरेंस है, बाकी कुछ नहीं है। और प्रॉपर सुपर सेट वही है। सबसे इंपॉर्टेंट कंसेप्ट मुझे पावर सेट का पता होना चाहिए। पावर सेट के ऊपर मैंने ऑलरेडी बोला है क्वेश्चन आ सकते हैं, ठीक है, तो उसको अलग से मैंने डिफाइन किया है। देखो पावर सेट्स मतलब क्या होता है, सेट ऑफ ऑल सबसेट्स। देखो डेफिनेशन ही बहुत सही बोला है उन्होंने कि sets of all subset of set A is denoted as a P of A is called as a power set of A.
तो कंफ्यूजन नहीं होना है। देखो जैसे सेट ए दिया है यहाँ पे, ए का, ए में क्या आ रहा है, ए एंड बी दो एलिमेंट्स है, तो इससे कितने सबसेट बन सकते हैं बताओ मुझे। देखो एक सेट ए बनाया मैंने, ये उसका सबसेट होगा, देखो ना उसी के एलिमेंट लेके आप सबसेट बना रहे हो। एक बी बना दिया और एक क्या बना दिया, ए बी बना दिया, ठीक है ना। तो कितने सबसेट हो गए आपके, एक दो तीन। और हमेशा याद रखो कि एक जो आपका ये होता है ना नल सेट या पावर नल सेट बोलते हैं, एम्प्टी सेट, तो ये एम्प्टी सेट जो होता है वो हर किसी का सबसेट होता है। तो कितने एलिमेंट्स हो गए, एक दो तीन एंड चार। और इनको क्या कर दिया आपने, करली ब्रैकेट में लिख दिया। वाई करली ब्रैकेट ही यूज कर रहे हैं, because ये सेट है, सेट को डिफाइन करने के लिए हमेशा करली ब्रैकेट होता है। तो यहाँ पे जो आएगा इसे क्या बुलाएँगे हम, पी ऑफ ए बुलाएँगे। Y power set of A, क्या हो जाएगा ये, पावर सेट ऑफ ए, मतलब ए के जितने भी एलिमेंट्स थे उनका सबका क्या लिख दिया आपने, सबसेट लिख दिया। तो इसमें देखो एक इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट चीज क्या है, ए में एलिमेंट्स कितने थे, दो थे, एन ऑफ ए कितने, दो थे। अगर मुझे क्या फाइंड करना है, N of, N of P of A, तो उसका फॉर्मूला होता है टू रेस टू एन होता है। और व्हाट इज एन, ये जो होता है ये आपका एन होता है, ठीक है ना। मतलब यहाँ पे एन कितना टू था, तो टू रेस टू टू कितना हो जाएगा, फोर हो जाएगा, ठीक है ना। देखो काउंट भी करो, एक दो तीन चार। मान लो मैंने सेट बी लिया यहाँ पे, देखो एक इंपॉर्टेंट सेट बी में एलिमेंट्स है ए बी सी है, तीन एलिमेंट्स है। तो सिंपल सा मेरा क्वेश्चन ये है, बस सिंपल सा क्वेश्चन मेरा ये है कि N of P of B कितने रहेंगे। इसके ऊपर मैंने क्वेश्चन लिए आगे, बट ठीक है फिर भी क्या रहेगा, N of P of B क्या रहेगा, <coughs> एनी वन फास्ट क्वेश्चन समझ आया आपको, N of P of B कितना रहेगा, the number of elements in a power set of B equals to कितना रहेगा, देखो टू है, एन ऑफ बी कितना है मेरा थ्री है ना, तीन एलिमेंट्स उसमें, वेरी गुड। तो two raise to three equal to eight. मतलब देखो इतने सिंपल से क्वेश्चन नहीं आएँगे डायरेक्टली, मैंने हार्ड वाले भी आपको टेस्ट सीरीज में भी ऐड किया और इधर हम आज भी लेने वाले हैं, बट आपको कंसेप्ट पता है तो आप क्वेश्चन टैकल कर लोगे, बट क्वेश्चन ही नहीं पता है तो क्वेश्चन आपसे होगा नहीं फिर, ठीक है ना। आपको कंसेप्ट पता होना चाहिए इसलिए, ठीक है। आगे चलते हैं अभी, देखो अभी कुछ सेट्स ऑपरेशन है, फटाफट देख लेते हैं, ये भी इजी वाला है। देखो जब भी सेट का क्वेश्चन आता है सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है वेन डायग्राम, ठीक है। वेन डायग्राम इंपॉर्टेंट क्यों है, देखो वेन डायग्राम ऐसी एक चीज है जिससे आप हर टाइप का क्वेश्चन सेट्स का सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। तो इसलिए वेन डायग्राम का नॉलेज अच्छे से रखिए। वेन डायग्राम मतलब क्या होता है, पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन ऑफ सेट होता है। पिक्टोरियल मतलब पिक्चर में दिया है उन्होंने बस, ठीक है ना, सर्कल और ये सब यूज करके उन्होंने बताया हुआ है, तो पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन बुलाते हैं उसको। जैसे देखो यहाँ पे यूनियन का बोला हुआ है, ए यूनियन बी क्या बोला है उन्होंने, देखो एक्स, फिर X belongs to A, definition है, चलो ठीक है सिंपल सा एग्जाम्पल देखते हैं सबसे इंपॉर्टेंट। देखो जैसे यहाँ पे दिया है two three five seven eleven thirteen दिया है एक सेट ए, और बी में दिया है मुझे one three five seven nine. तो देखो थ्री फाइव सेवन जो नाइन है वो जो ए में भी है और बी में भी है, थ्री उसके बाद फाइव एंड सेवन दोनों के कॉमन है। देखो ये कॉमन रीजन हुआ ना, ये जो है कॉमन रीजन हुआ। तो दोनों को एक ही बार लेना है, ये इंपॉर्टेंट है। जो भी एलिमेंट्स है थ्री फाइव सेवन दोनों को कितनी बार लेना है, एक ही लेना है। तो ए में क्या बचा है अभी देखो, ए में क्या बचा हुआ है, देखो इससे बहुत सारी चीज़ें क्लियर हुआ है, टू इलेवन एंड थर्टीन, बस इतना ही बचा हुआ है ऑफकोर्स। और बी में क्या बचा है, वन एंड नाइन। तो मेरा जब ए यूनियन बी होगा, ए यूनियन बी होगा तो क्या आएगा पूरा, what is A union B क्या आ जाएगा पूरा, क्या आ जाएगा टू कॉमा थ्री वन बी है क्या, ठीक है चलो, one comma two comma three comma five comma seven comma nine comma eleven comma thirteen. जो मेरे कॉमन थे फाइव सेवन नाइन, उसको सॉरी थ्री फाइव सेवन, ठीक है, उनको बस मैंने एक ही बार लिया। यहाँ पे ये चीज़ याद रखो, मैंने उनको दो बार नहीं लिखा, थ्री कॉमा थ्री नहीं लिख रहा हूँ मैं उसको, बस थ्री लिख रहा हूँ, क्योंकि वो सेट ए में भी आ रहा है और सेट बी में भी आ रहा है। तो यूनियन बहुत ईजी वाला ऑपरेशन है। और यूनियन जनरली कब यूज होता है एग्जाम में, देखो जब वर्ड प्रॉब्लम होते हैं ना, याद रखो ये इंपॉर्टेंट नोट करके, ठीक है, जब आपके वर्ड प्रॉब्लम होता है तो उसमें और लिख के आता है, ठीक है ना, और जब भी और लिख के आता है इसका मतलब क्या होता है, आपको यूनियन फाइंड करना होता है, ठीक है ना। मतलब ऐसे बोलते हैं कि number of students in maths, number of students in maths और number of students in computer awareness, ऐसा बोला है उन्होंने। तो मेरा ए सेट मैथ्स का हुआ और बी मेरा कंप्यूटर का हुआ, तो मुझे ढूँढने के लिए क्या बोला उन्होंने, ए यूनियन बी। बच्चों को यही नहीं समझ में आता ढूंढना क्या यहाँ पे, तो क्वेश्चन कैसे होगा फिर, ठीक है ना। और जब भी आता है ना, जब भी उन्होंने बोला है कि number of students in maths और number of students in computer, तो आपका क्या हो जाएगा, ए यूनियन बी हो जाएगा, ठीक है। आगे चलते हैं, उसके बाद सेकंड वाला जो है इंटरसेक्शन है, ये टोटली जो ऊपर वाला था उसका अपोजिट है, ठीक है। इसमें क्या लेते हैं हम, कॉमन वाले एलिमेंट्स। तो ये देखो यहाँ पे मेरा क्या आया था, थ्री फाइव सेवन क्या आया था, कॉमन आया था। तो मेरा बाकी एलिमेंट छोड़ दो, मतलब यहाँ पे टू इलेवन थर्टीन है और यहाँ पे कितना है आपका वन नाइन है। तो मेरे क्या आ जाएँगे, बस ए इंटरसेक्शन बी में क्या आ जाएगा, थ्री फाइव एंड सेवन हो जाएगा, ठीक है, थ्री फाइव एंड सेवन जो कि मेरे कॉमन एलिमेंट्स हैं, जो ए में भी आ रहा है और बी में भी आ रहा है, वही बोला है उन्होंने। और इंटरसेक्शन कब यूज करते हैं, जब भी आपका एंड आता है, जब भी क्या आता है, एंड आता है। मतलब उन्होंने बोला number of students in maths and and देखो उस पर मैं जोर देके बोल रहा हूँ वापस, and number of students in chemistry या कंप्यूटर, जो भी, ठीक है, सब्जेक्ट आप आपके हिसाब से चूज कर लो, फर्क नहीं पड़ता है। बट एंड जब भी आता है तो आपको क्या लेना है, जो दोनों में कॉमन है, जो मैथ्स में भी है और केमिस्ट्री में भी है, वो स्टूडेंट जब चूज करना है आपको या उनको जब सिलेक्ट करना है तो एंड लिखना है आपको, ठीक है। तो उस केस में क्या यूज करना है, इंटरसेक्शन, मतलब आपको फाइंड क्या करना होता है, ए एंड बी, ठीक है। दो ही चीजें आती है, एंड और और वाली, ठीक है। आगे चलते फिर अब इसमें प्रॉपर्टीज आप अगर समझ गए हो तो इससे प्रॉपर्टीज आराम से कर सकते हो। देखो नेक्स्ट वाला दिया आपको डिफरेंस ऑफ सेट। हाँ, इसमें बहुत बच्चे कंफ्यूज होते हैं। देखो डिफरेंस में क्या होता है, आपको ए माइनस बी निकालना है या बी माइनस ए, तो अपने जो नॉर्मल डिफरेंस होता है ना, जैसे नंबर का होता है वैसे नहीं होता, ये थोड़ा चेंज होता है। जैसे देखो एक एग्जांपल बताता हूँ मैं, सिंपल वाला। ए दिया है मुझे One three five seven eight, ठीक है ना, ये दिया हुआ है। और मेरा सेट बी है टू थ्री फाइव, ठीक है, टू थ्री फाइव नाइन दिया हुआ है, ठीक है। अभी इसमें देखो three five and three five common है, ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, थ्री फाइव थ्री फाइव दोनों जगह कॉमन है। मुझे अगर ए माइनस बी ढूंढना है, ठीक है ना, ए माइनस बी, देखो ए से मैं क्या कर रहा हूँ, बी माइनस कर रहा हूँ, मतलब देखो यहाँ पे दिया हुआ है, देखो ये थ्री फाइव बीच में आ रहा है, ठीक है, यहाँ पे क्या आ जाएगा, टू नाइन आ जाएगा, और यहाँ पे क्या आ जाएगा, वन सेवन एट। जब भी मैं ए माइनस बी करता हूँ तो मैं ए से जब बी माइनस करता हूँ तो बस ये दोनों एलिमेंट्स हट जाते हैं ए से, बी के माइनस में ओके नहीं आते, मतलब आपका जो ए माइनस बी होगा वो क्या रहेगा, one comma seven comma eight रहेगा। बल्कि बहुत बच्चे आगे क्या कर देते, टू नाइन भी लिख देते, टू नाइन नहीं लिखना है, बस one seven eight is the answer. Clear है, one seven eight is the answer. और अगर बहुत क्लियर डेफिनेशन चाहिए तो ये बोल सकते हैं हम A minus A minus A intersection B. देखो कोई सवाल ही नहीं बचता ना, ए से क्या हटा रहा है, बस हम ए इंटरसेक्शन बी हटा रहे हैं। ए इंटरसेक्शन बी क्या आपका थ्री फाइव है, तो ए से हटा दो तो ये ग्रीन वाला पार्ट क्या हो जाएगा आपका, ए माइनस बी। अभी आपको पता चल गया होगा आपका बी माइनस ए क्या आएगा, बताओ जल्दी से क्या आएगा आपका बी माइनस ए। फिर बी से क्या हटाना है मुझे वापस, ए इंटरसेक्शन बी, मतलब बी से भी क्या हटेगा, ओनली थ्री फाइव, तो बचेगा क्या, ए बी माइनस ए हो जाएगा मेरा टू कॉमा नाइन। देखो मैं आगे जब क्वेश्चंस करूंगा तो वेन डायग्राम से कितने फास्ट होते बताऊंगा, ठीक है। तो ये वाला जो रीजन बता रहा हूँ ना, देखो शेडेड कर रहा हूँ आपके लिए वापस, ये वाला जो रीजन है ये क्या आ जाएगा आपका, ये आ जाएगा आपका बी माइनस ए, ठीक है ना, बी माइनस ए। देखो इससे एक डेफिनेशन भी बन रही है, मतलब आगे भी बता सकता हूँ बट यहाँ पे भी बन रही है अपने, तो बता दे। देखो, देखो आपका जो पूरा ग्रीन है, पूरा जो ग्रीन रीजन है वो ए माइनस बी है, पूरा जो रीजन है आपका क्या आ रहा है, ए माइनस बी आ रहा है, सही है ना। हाँ, तो N of A minus B लिख देते हैं, एन लिखने से फर्क नहीं पड़ता ना, number of A minus B plus ये जो इधर वाला शेडेड है देखो वो क्या आएगा, N of B minus A आएगा, और जो बीच का कॉमन है वो क्या हो जाएगा, ए इंटरसेक्शन बी हो जाएगा, बराबर ना, ये बीच वाला ए इंटरसेक्शन बी। अगर ये सब रीजन आप अगर टोटल साथ में देखते हो तो ये क्या हो रहा है आपका, N of A union B हो रहा है कि नहीं। देखो आपने याद भी नहीं किया ये फॉर्मूला, आपने यहाँ पे बनाया, ठीक है ना। Shreya very good, two nine is the answer, ठीक है ना। तो यहाँ पे ये रीजन हमने यहाँ पे बनाया, N of A union B का डेफिनेशन है खुद से बना दिया, N of A minus B, N of B minus A and N of A intersection B, क्योंकि हमें सामने दिख रहा है वो, ठीक है, सामने दिख रहा है कि ये वाला रीजन आ रहा है। क्लियर है, देख लो फिर फास्ट आगे चलते हैं। Next one is a complement of set. ये भी एक इंपॉर्टेंट है। कॉम्प्लीमेंट मतलब क्या होता है, एक सेट दिया आपको, यूनियन सेट दिया हुआ है। अगर मैं सेट ए ले रहा हूँ यहाँ पे, तो ये सेट ए का जो रीजन है ये छोड़ के जो भी बचा हुआ रीजन आएगा ना, जो भी बचा हुआ रीजन, ये वाला देखो, ये वाला, ये क्या आ जाएगा तुम्हारा ए कॉम्प्लीमेंट होता है। मतलब अगर देखा जाए तो यूनियन सेट पूरा जो है ना यहाँ पे दिया है, देखो अगर यूनियन में मेरा वन थ्री, देखो वन थ्री फोर फाइव आया, तो बस इतना हटा दो पूरा यूनियन से, जो भी बचेगा, जो भी बचेगा वो क्या हो जाएगा मेरा ए कॉम्प्लीमेंट हो जाएगा। तो हमेशा याद रखो N of A plus N of A complement ऑलवेज इक्वल्स टू क्या होता है, एन ऑफ यूनियन सेट होता है, ठीक है ना। मतलब number of elements in A plus number of elements in complement, total हमेशा क्या मिलेगा तुम्हें, यूनियन सेट। कॉम्प्लीमेंट मतलब उसको छोड़ के जो भी है वो कॉम्प्लीमेंट में आ जाता है, ठीक है ना। ए को छोड़ के जो भी एलिमेंट्स है they are in a complement. इतना सा सिंपल सा कंसेप्ट है, ठीक है। आगे चलते हैं, अभी देखो, हाँ अभी ये वेन डायग्राम से मैंने बहुत सारा यहाँ पे एक्सप्लेन किया हुआ है। अगर ये वाला, अ, स्लाइड अगर अच्छे से समझ जाओगे ना तो बहुत सारे क्वेश्चन सेट्स के आपके हो जाएँगे। तो पहले इस पे चलते देखो, सबसे इजी वाला ए यूनियन बी बोला हुआ है, तो ए यूनियन बी में हमें बोला है कि देखो ये वाला भी आ जाएगा, ठीक है, ये वाला भी रीजन आ जाएगा आपका पूरा, और ये वाला भी रीजन आ जाएगा बी वाला, ठीक है ना। वर्टिकल लाइन से भी दिखा रहा हूँ मैं, तो ये होगा, ठीक है। बट ये जो कॉमन रीजन है, ये जो कॉमन रीजन है उसको कितनी बार लेना है, एक ही बार लेना है। कितनी बार लेना है, बस एक ही बार काउंट करना है, ठीक है। Next one A intersection B, A intersection B में क्या बोला हमने, जो ए में भी आता है, देखो ये वाला रीजन है इतना कि जो ए में भी आ रहा है और जो क्या आ रहा है आपका बी में भी आ रहा है, तो ये दोनों का कॉमन रीजन है, तो क्या होता है आपका ए इंटरसेक्शन बी, ऑलरेडी देख चुके हैं हम, ठीक है। यहाँ पे ये बोला हुआ है ए डेल्टा ऑफ बी है, ये ऑपरेशन जनरली नहीं आता है आपको, फिर दिया उन्होंने, तो ए डेल्टा बी क्या बोला उन्होंने, ए यूनियन बी से ए इंटरसेक्शन बी हटा दिया। हमें पता है ए यूनियन बी मतलब ये पूरा रीजन होता है, उसमें से ये वाला बीच वाला हटा दिया, देखो वही व्हाइट दिया हुआ है, वही हटा देंगे तो बस वही निकल जाएगा, तो बचा जो रीजन है it is A delta B होता है। ए कॉम्प्लीमेंट, देखो बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है यहाँ पे। ए कॉम्प्लीमेंट मतलब पूरा जो यूनियन सेट है तुम्हारा उसमें से ये ए वाला रीजन हटा दिया, देखो वही व्हाइट कर दिया, बस पूरा का पूरा ये रीजन व्हाइट कर दिया, तो जो पूरा रीजन बच रहा है that is your A complement. तो उसमें बी का भी कुछ पार्ट आ रहा है या बाकी जो बचा रीजन है उसका भी पार्ट आ रहा है, फर्क नहीं पड़ता। अभी देखो नेक्स्ट वन दिया A intersection B complement, A intersection B complement. देखो इसको एक्सप्लेन करता हूँ मैं अभी। देखो पहले हम बी कॉम्प्लीमेंट की बात करते हैं, तो बी कॉम्प्लीमेंट क्या होगा मेरा, ये जो बी है, ये जो बी है उसको छोड़ के जो भी आएगा बी कॉम्प्लीमेंट है, तो इसको मैं लेता हूँ हॉरिजॉन्टल लाइन से, ठीक है ना। देखो ध्यान दो, हॉरिजॉन्टल लाइन है, पहले इंटरसेक्शन का कंसेप्ट क्लियर है ना आपको, ठीक है। हॉरिजॉन्टल बी कॉम्प्लीमेंट बता रहा हूँ, ठीक है, ध्यान दो यहाँ पे, यहाँ से लाइन खत्म स्टार्ट हो रही है, यहाँ से स्टार्ट हो रही है, ठीक है। ये देखो ये मेरा बी कॉम्प्लीमेंट हो रहा है, ये पूरा क्या आ रहा है मेरा बी कॉम्प्लीमेंट, ठीक है। अभी मेरा रीजन ए हो रहा है, ठीक है। रीजन ए मतलब क्या हो जाएगा मेरा, ये वाला आ जाएगा, वर्टिकल लाइन से बता रहा हूँ, ठीक है। ये पूरा रीजन सर्कल जो ए है वो क्या हो जाएगा, रीजन ए हो जाएगा। अभी देखो जब भी इंटरसेक्शन की बात होती है, जब भी इंटरसेक्शन की बात है, ये क्लियर कर लो, जब भी इंटरसेक्शन की बात होती है कि दो जो चीजें ए में भी है और बी में भी है, या बी कॉम्प्लीमेंट भी है, यहाँ पे बी कॉम्प्लीमेंट में है ना, हाँ, मतलब जो चीजें किसमें आ रही है, ए में भी आ रही है और बी कॉम्प्लीमेंट में भी आ रही है, मतलब दोनों का कॉमन रीजन। कॉमन रीजन मतलब क्या है, जहाँ पे जो है, अ, हॉरिजॉन्टल लाइंस भी आएगी और वर्टिकल लाइंस भी आएगी। आपको दिख रहा होगा ना, देखो इतना ही रीजन है, ठीक है ना, ये वाला इतना रीजन जो ग्रीन किया हुआ है एक्चुअल में भी, ठीक है ना, जो ग्रीन किया हुआ है, तो अगर उसको देखोगे अच्छे से तो ये नथिंग बट क्या है, ये नथिंग बट क्या होगा, ए माइनस बी है ना, अभी ऊपर भी किया था हमने, देखो पिछले वाले साइड में क्या लिखा था, ए माइनस बी क्या लिखा था, एग्जाम में सीधा बोल देते हो A intersection B complement is equal to A minus B, B minus A, A, A union B complement, ऐसे चार ऑप्शन रहेगा जिसमें से ए माइनस बी एक ऑप्शन रहेगा, तो पता होना चाहिए आपको, ठीक है ना। तो ये वेन डायग्राम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सेम आगे वाला भी कंटिन्यू किया उन्होंने, तो इससे आप देखो डायरेक्टली इसको क्या बोल सकते हो आप, बी माइनस ए, ये सेम इसका ये, इसके जैसा ही है, ठीक है, अलग नहीं है, तो उसको एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूँ मैं, बस यहाँ पे ए कॉम्प्लीमेंट है, यहाँ पे बी कॉम्प्लीमेंट है, तो ये क्या हो जाएगा आपका बी माइनस ए हो जाएगा, ठीक है। अभी नेक्स्ट वाला देखो, अभी नेक्स्ट वाला क्या आपका पूरा जो है A union B complement, intersection की जगह बस यूनियन कर दिया, तो बी कॉम्प्लीमेंट मतलब ये रीजन कभी नहीं आएगा। देखो ये वाला रीजन अगर आप ये वाला पूरा हटा दिया आपने, ठीक है, मैं यूनियन बताता हूँ दोनों का, तो यूनियन में क्या होता है, डबल लाइंस भी आ जाती है और सिंगल भी आ जाती है, ठीक है ना, डबल्स भी आ जाती है और सिंगल भी, तो उसको एक बार एक्सप्लेन करता हूँ मैं, ध्यान दो, ठीक है। देखो ना, पहले ए की बात करते तो ए मेरे आ रहे हैं हॉरिजॉन्टल लाइन से, ठीक है, ये पूरा ए मेरा, ठीक है, ये मेरा ए रीजन है, कोई डाउट इसमें, ठीक है। और मेरा बी कॉम्प्लीमेंट मतलब बी का सर्कल छोड़ के, तो उसको वर्टिकल लाइन से डिनोट कर रहा हूँ, देखो ये आ रहा है, ये बी कॉम्प्लीमेंट, ठीक है, ये हो रहा है आपका बी कॉम्प्लीमेंट, ये वर्टिकल लाइन से शो कर रहा हूँ उनको, ठीक है, ये मेरा बी कॉम्प्लीमेंट हो रहा है। अभी देखो इसमें सिंगल लाइंस मतलब यूनियन में तो ऑलरेडी बोला था एक बार भी आता है तो भी चल जाएगा, मतलब सिंगल लाइंस भी आ जाएंगी और डबल लाइंस भी आ जाएंगी। देखो जो बी का जो पार्ट है ना, यहाँ पे एक भी लाइन नहीं आई है, तो वो रीजन क्या हो जाएगा, छूट जाएगा आपका, ठीक है। तो मेरा जब भी ए यूनियन बी कॉम्प्लीमेंट की बात होती है तो इसका और एक डेफिनेशन बना सकता हूँ कि मैं, देखो कैसे बना रहा हूँ मैं, ये पूरा यूनिवर्सल है मेरा, उसमें से क्या हटा दिया मैंने, यूनिवर्सल से क्या हटा दिया, बी माइनस ए, सही लग रहा है क्या, देखो यूनिवर्सल से क्या हटा दिया, बी माइनस ए, अगर यूनिवर्सल से आप बी माइनस ए हटा देते तो क्या मिल जाएगा आपको, ए यूनियन बी कॉम्प्लीमेंट। वही बता रहा हूं मैं, वेन डायग्राम से आप बहुत सारी चीजें सीख सकते हो। देखो अगर अच्छे से ये सीख जाते हो ना तो कोई भी क्वेश्चन आराम से टैकल कर पाओगे। नेक्स्ट वन दिया देखो आपको A union A complement B union B complement, ये डी मॉर्गन्स लॉ है यहाँ पे, ठीक है ना, दोनों लास्ट जो है डी मॉर्गन्स लॉ है। तो डी मॉर्गन्स लॉ ने क्या बताया, देखो ए इंटरसेक्शन अगर मैं बी लेता हूँ, ये वाला रीजन है ए इंटरसेक्शन बी, उसका कॉम्प्लीमेंट है, उसका कॉम्प्लीमेंट मतलब उसको छोड़ के सब कुछ आ जाएगा, समझ में आया ना। वो रीजन जो है इतना वाला, ये वाला जो रीजन है उसको छोड़ के तो सब कुछ आ जाएगा, उसको छोड़ के क्या आ रहा है, ये पूरा रीजन आ रहा है ना आपका, तो वही बताया। और वो क्या होगा आपका, ए कॉम्प्लीमेंट यूनियन क्या होगा, बी कॉम्प्लीमेंट होगा। चाहिए तो करके देखो आप, देखो प्रूव भी कर सकते हैं अपन, ठीक है ना। अभी इस साइड का तो पता चल गया कि व्हाइट रीजन नहीं आ रहा है, ठीक है। अभी इस साइड का देखते हैं, इस साइड में क्या होगा, देखो ए कॉम्प्लीमेंट मतलब क्या हो जाएगा, ए को छोड़ के सब आ जाएगा। हॉरिजॉन्टल लाइन से बताता हूँ मैं, देखो हॉरिजॉन्टल लाइन से ये बता दिया है, ठीक है।
ये वाला, ये रीजन पूरा आ जाएगा, सही है ना, ए का छोड़ के, ठीक है। सर्कल ए को ले ही नहीं रहा हूँ मैं, ठीक है। देखो ये वाला, ये वाला रीजन होगा तुम्हारा ए कॉम्प्लीमेंट। अभी बी कॉम्प्लीमेंट मतलब बी को छोड़ के वर्टिकल लाइन से लेता हूँ, ये वाला रीजन, ठीक है ना, ये वाला, ये वाला, बस बी वाला रीजन नहीं आएगा, ध्यान दो, बी वाला रीजन नहीं आएगा, ठीक है। तो ये बी वाला रीजन नहीं आ रहा है, ये वाला, ठीक है, ऐसे। तो देखो आप पूरे मतलब यहाँ पे यूनियन मतलब क्या होता है, सिंगल लाइंस भी आती है, डबल लाइंस भी आते हैं। तो बी के अंदर भी सिंगल लाइन है, ए के अंदर भी है। ये वाला जो रीजन है देखो अंदर वाला, वहाँ पे कौन सी भी लाइन नहीं आ रही है, ना हॉरिजॉन्टल आ रही है ना वर्टिकल आ रही है। और सेम चीज़ यहाँ पे आगे वाला भी है, तो ये इसी के जैसे ही एनालॉगस है, डी मॉर्गन्स लॉ है दोनों, तो ये वाला भी आप आराम से याद रख सकते हो, ठीक है। तो ये वेन डायग्राम, ये जो चार्ट है यहाँ पे दिया हुआ है, ये स्लाइड, इसको अच्छे से याद कर लो। इसको याद करना मतलब मैं क्या बोल रहा हूँ कि आप इसको प्रैक्टिस कर लो, ये वाली स्लाइड बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। प्रैक्टिस इन द सेंस कि आपका क्या हो जाएगा, वो वाला जो कंसेप्ट है वेन डायग्राम का बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा। और आप देखो अगर कंसेप्ट पिछले वाले क्लियर है तो आप ऑन द स्पॉट कुछ भी फॉर्मूले बना के क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हो तो कोई भी क्वेश्चन आपको हार्ड नहीं लगेगा, ठीक है। आगे चलते हैं अभी नाउ कार्टेशियन प्रोडक्ट, ठीक है ना। कार्टेशियन प्रोडक्ट मतलब क्या है, जैसे देखो अभी यूनियन लिया हमने, उसके बाद इंटरसेक्शन लिया, तो कार्टेशियन मतलब क्या कर रहा हूँ मैं, दो SETS का मल्टीप्लिकेशन कर रहा हूँ। और बहुत ही ईजी वाला कंसेप्ट है, बहुत ही ज़्यादा ईजी वाला है, ठीक है। जैसे सिंपल सा एग्जांपल लेता हूँ, ये बढ़ा दिया है फिर भी उन्होंने, मैं एक, एक ईजी वाला लेता हूँ आपके लिए। ए दिया मेरा ए कॉमा बी है और सेट बी दिया है मेरा वन कॉमा टू है, ठीक है। तो ए में भी दो एलिमेंट्स है और बी में भी दो एलिमेंट्स है, तो मुझे ढूंढना क्या है, ए क्रॉस बी। अगर ए क्रॉस बी ढूंढना है तो मेरा क्या हो जाएगा, ए कॉमा वन आ जाएगा। देखो ए वन के साथ एलिमेंट के साथ क्या हो रहा है, मल्टीप्लाई हो रहा है, तो ए इंटू वन नहीं लिखना है, ए कॉमा वन लिखना है, याद रखना ऑर्डर पेयर में। जैसे एक्स कॉमा वाई लिखते हो ना, ऑर्डर पेयर का कंसेप्ट है अपना, जैसे एक्स कॉमा वाई लिखते हो अपन, बराबर ना, तो पहला हमेशा एक्स आता है और वन आता है, तो वन, वन कॉमा ए भी लिखते हो तो रॉन्ग हो जाता है, क्योंकि एक्स की वैल्यू वन हो जाएगी, फिर वाई की वैल्यू ए हो जाएगी। तो हमेशा जो ऑर्डर है वही लिखना है, मतलब ए अगर स्टार्टिंग में है तो पहला एलिमेंट हमेशा ए का रहेगा, और अगर बी बाद में है तो सेकंड एलिमेंट हमेशा बी का रहेगा, तो ए कॉमा वन हो जाएगा। उसके बाद क्या आ जाएगा, ए कॉमा टू, उसके बाद बी कॉमा वन और बी कॉमा टू। कितने एलिमेंट्स हो गए टोटल, चार। ए में कितने थे, दो थे, इसमें भी दो है, तो मेरा n of A cross B क्या बन जाता है, n of A cross B क्या बन जाता है मेरा, n of A into n of B, ठीक है ना। देखो ना ऊपर वाले क्वेश्चन से क्लियर हो जाएगा, इसमें दो एलिमेंट्स थे, इसमें भी दो एलिमेंट्स थे, two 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 into two कितना हो जाएगा, फोर है, सही है। अभी उन्होंने पूछा है कि is B cross A and A cross B equal है क्या। देखो आप इधर ही देख सकते हो, अगर मैं बी क्रॉस ए निकाल रहा हूँ तो मेरा बी क्रॉस ए क्या हो जाएगा, वन कॉमा ए हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद वन कॉमा बी हो जाएगा, उसके बाद two comma A and two comma C, two comma B. Already मैंने बोला था कि B comma two and two comma B are not equal. Why order matter कर रहा है यहाँ पे, X Y X and Y जैसे कार्टेशियन में लेते हैं ना सिस्टम में कि एक्स पहले ही आता है और वाई हमेशा आता है। अगर देखो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ कि एक पॉइंट है कार्टेशियन सिस्टम में वन कॉमा टू, तो आप हमेशा एक्स वन लोगे और वाई टू लोगे। ऐसा कभी होता है कि आप उल्टा ले लेते हो?
नहीं होगा ना, क्योंकि ये ऑर्डर पेयर होता है, हमेशा उसी पेयर में लिया जाता है तभी सही लेता है, सही होता है, ठीक है ना। तो one comma A is not equals to A comma one, तो ए, ए क्रॉस बी और B cross A they are not equal SETS. अब ये भी एक सेट है, ठीक है ना, मल्टीप्लाई करके भी क्या मिल रहा है आपको, एक सेट मिल रहा है। तो यहाँ पे मैं एक स्टेटमेंट यूज कर रहा हूँ, देखो कितना समझ में आता है, आप देख लो अच्छे से। They are A cross B and B cross A are not equal SETS but they, but they are equivalent SETS. क्या बोल रहा हूं मैं उनको, इक्विवेलेंट। क्या बोल रहा हूं उनको, equivalent. Why equivalent? Because n of A cross B is equal to n of B cross A अगर फाइंड आउट करते हो तो वो भी कितना आएगा, फोर ए आएगा। मतलब दोनों के नंबर ऑफ एलिमेंट्स क्या है, सेम है, ठीक है, दोनों के number of elements are same but अंदर वाले जो एलिमेंट्स है वो सेम नहीं है। क्लियर है? तो हमेशा याद रखो इक्वल एंड इक्विवेलेंट, इक्विवेलेंट का कंसेप्ट। आगे चलते फिर अभी नेक्स्ट इस पे, ठीक है, नेक्स्ट वन दिया RELATION AND FUNCTION, ठीक है। अभी रिलेशन का कंसेप्ट क्या सिंपल है बहुत। अगर आप मैपिंग और पेयरिंग करते हो, मतलब, अ, जो यहाँ पे इन SETS है कुछ और यहाँ पे कुछ जो आउटपुट है, दो SETS थे अपने ए एंड बी था, ठीक है ना, ये सेट ए है और एक सेट बी है। तो ए क्रॉस बी अगर मैं लिखता हूँ, देखो जैसे एक, एक सिंपल सा एग्जांपल ले लेते हैं वापस, ए कॉमा बी है और बी का एक लेता हूँ वन कॉमा टू है, ठीक है ना। तो मेरा ए क्रॉस बी क्या आया था, A comma one, A comma B, sorry A comma two, उसके बाद क्या आया था तुम्हारा B comma one and B comma two. तो मैं क्या करता हूँ, अगर मैं सेट ए के कुछ एलिमेंट लेता हूँ, देखो यहाँ पे ए एंड बी है और सेट बी में क्या है मेरा वन कॉमा टू है, ये सेट ए है और सेट बी, तो उनमें कुछ रिलेशन लगा देता हूँ, ठीक है ना, जो अकॉर्डिंग टू द डेफिनेशन होगा वैसे, जैसे A is related to two है, ठीक है, मैंने बोल दिया कि ए रिलेटेड टू है और B is related to one है, तो यहाँ पे जो रिलेशन हुआ फ्रॉम ए टू बी, ठीक है, रिलेशन ऐसे लिखा जाता है फ्रॉम ए टू बी। तो मैं रिलेशन डिफाइन कैसे कर रहा हूँ, मेरा जो रिलेशन आ रहा है वो क्या हो रहा है, ए कॉमा टू हो रहा है और बी कॉमा क्या हो रहा है, वन हो रहा है। देखो ये ए कॉमा टू पूरा का पूरा एक एलिमेंट है, याद रखो, इसको अलग अलग काउंट नहीं किया जाता। ए कॉमा टू पूरा एक एलिमेंट है, बी कॉमा पूरा एक एलिमेंट है। तो ए क्रॉस बी में टोटल चार एलिमेंट्स थे, रिलेशन में बस दो एलिमेंट है। तो relation is always subset of A cross B, always keep in mind. तो रिलेशन क्या होता है, ए क्रॉस बी का कोई भी दो चार एलिमेंट लेके उसका सबसेट बना दो, वो रिलेशन बन जाता है। कुछ भी ले लो आप, फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है ना। वो एग्जाम में मोस्टली गिवन होता है, तो आपको वो सोचना नहीं है कि क्या लेना है यार, कैसे लेना है, वो एग्जाम में गिवन होता है। बस रिलेशन क्या होता है कि it is always a subset of A cross B. आप ए क्रॉस बी जो है उसके क्या कर लो, सबसेट ले लो, तो उसको क्या बुलाएंगे हम, रिलेशन बुला देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे एक रिलेशन दिया हुआ है, और रिलेशन में ऐसा नहीं कि सब एलिमेंट्स रिलेटेड होना चाहिए, कुछ भी लिख सकते हैं, ठीक है ना, कुछ भी रिलेशन हो सकता है। जैसे देखो यहाँ पे एक दिया हुआ है मैंने, तो नेक्स्ट रिलेशन में देखो यहाँ पे जो गिवन है, तो तुम्हारा डोमेन एंड रेंज का कंसेप्ट होता है। तो डोमेन मतलब क्या होता है, सेट ए के रिलेटेड एलिमेंट्स, सेट ए के, सेट ए के रिलेटेड एलिमेंट्स, और रेंज मतलब सेट बी के रिलेटेड एलिमेंट्स। समझ में आ रहा है?
डोमेन मतलब ऑलवेज सेट ए के जो जो रिलेटेड रिलेटेड एलिमेंट्स हैं उनको क्या बुलाऊँगा मैं, डोमेन बुलाऊँगा। और सेट बी के जो जो रिलेटेड है उनको क्या बुलाऊँगा, रेंज बुलाऊँगा। तो देखो यहाँ पे ये सब एलिमेंट रिलेटेड है तो ये पूरा डोमेन बन जाएगा। Minus six, minus one, one, five, seven और minus four, minus two, two and four किसमें आ जाएगा, रेंज में आ जाएगा। एक एग्जाम्पल देता हूँ, देखो कितने लोग बता पाते हैं, ठीक है ना। यहाँ पे दिया ए बी सी डी, ठीक है ना, वन टू थ्री फोर, ठीक है, A is related to two है, बी इज थ्री है एंड, uh, डी इज फोर है, ठीक है। तो इस केस में मुझे बताना है आपको कि what is the range and what is the domain. Fast answer आने चाहिए। देखो वापस मैं डिफाइन कर रहा हूँ, सेट ए के जो जो रिलेटेड है, ओनली रिलेटेड की बात कर रहा हूँ, जो किसी के साथ रिलेटेड है वो क्या आ जाएँगे आपके डोमेन में आ जाएँगे, ठीक है, वो किसमें आ जाएँगे आपके डोमेन में, ठीक है। और सेट बी के जो है वो किसमें आ जाएँगे, रेंज में आ जाएँगे। तो बताओ डोमेन एंड रेंज फास्ट, ये और सेट बी आया answer. Shreya, Krishna, Sachin, Akanksha, range is two three four, very good Akanksha. What is the domain, what is the domain? Domain is A B D, very good Nisha, ठीक है। तो डोमेन क्या हो जाएगा मेरा, देखो सी रिलेटेड ही नहीं किसी से, ठीक है ना, तो मेरा डोमेन ओनली क्या हो जाएगा ए बी डी। ये रिलेशन की बात कर रहा हूँ मैं यहाँ पे, फंक्शन अभी स्टार्ट नहीं किया हमने, ठीक है। ए बी सी डी नहीं होगा डोमेन, मृण्मयी आपका रॉन्ग होगा, सी नहीं आएगा ना बेटा, सी रिलेटेड ही नहीं है आपका, देखो ना सी रिलेटेड ही नहीं किसी से, बस रिलेटेड जो उनका काम है हमारे, जो बाकी के एलिमेंट्स वो हमारे काम के नहीं है। और टू थ्री फोर रेंज क्या हो जाएगा टू थ्री फोर, वेरी गुड, ठीक है, वेरी गुड चंद्रकांत, चलो good, very good. Domain is A B D and range is two three four. तो आपको ये वाला कंसेप्ट समझ गया तो आपको फंक्शन समझने में इजी हो जाएगा, इसलिए मैं वापस बता रहा हूँ ये, इसमें डोमेन रेंज समझ लो, ठीक है। तो आगे चलते फिर, वेरी गुड श्रेया। हाँ तो आते फंक्शन के ऊपर। देखो अभी रिलेशन एंड फंक्शन में डिफरेंस बताता हूँ मैं आपको। देखो function is a part of relation है, मतलब फंक्शन कुछ नहीं है, एक रिलेशन ही है, ठीक है। It is also A cross B का सबसेट ही होता है, ठीक है ना। तो पिछले केस में क्या था, देखो अभी वापस जाता हूँ मैं एक पिछले एक स्लाइड में, कि यहाँ पे मैंने क्या बोला था कि सी को खाली रख दिया था, किसी के साथ रिलेट नहीं किया था, ठीक है ना। सी अगर खाली है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं था सेट ए का, पर फंक्शन में वैसा नहीं होता है, ठीक है ना। फंक्शन में कंडीशन क्या है कि सेट ए का हर एक एलिमेंट रिलेटेड होना ही चाहिए, समझ में आया। देखो जैसे यहाँ पे लिख देता हूँ, देखो ये ए बी सी है, यहाँ पे वन टू थ्री फोर है, ठीक है। तो ये सेट ए है मेरा और ये सेट बी है, तो ए बी सी का हर एक एलिमेंट रिलेटेड होना चाहिए। देखो ए बी रिलेटेड होना चाहिए, बी भी होना चाहिए और सी भी होना ही चाहिए। मतलब इसमें जो हम डोमेन की जो बात करते हैं ना, डोमेन वो हमेशा आपका सीधा सीधा क्या आ जाएगा, सेट ए आ जाएगा पूरा, क्योंकि डोमेन क्या होता है, सेट ए के रिलेटेड एलिमेंट्स होते हैं, बराबर है ना। डोमेन क्या होता है आपका, सेट ए के रिलेटेड एलिमेंट्स। तो जब भी मैं फंक्शन की बात करता हूँ तो फंक्शन में सेट ए का हर एक element, each and every element must be related होना चाहिए, ठीक है, तभी वो फंक्शन होता है। ये हो गई पहली कंडीशन, पहली कंडीशन समझ गए आपको। नाउ सेकंड कंडीशन, जैसे देखो यहाँ पे ए से एक ही एरो निकला हुआ है, मैं आपके लैंग्वेज में बता रहा हूँ, ठीक है ना। बी से भी एक ही एरो निकला है और सी से भी एक ही एरो निकला है। आगे जाके वो एरो कितने लोगों के पास जा रहा है उससे फर्क नहीं पड़ता। जो भी मैं कंडीशन बता रहा हूँ it is about only set A. मैंने कभी भी सेट बी को अभी तक मेंशन नहीं किया हुआ है, आप भी ध्यान दो, ठीक है। मैं सेट बी को मेंशन ही नहीं कर रहा हूँ, मैं बस जो आपके जो कंडीशंस है it is only about set A के बारे में बता रहा हूँ। पहली कंडीशन क्या है कि सेट ए का हर एक एलिमेंट रिलेटेड होना चाहिए, है। सेकंड कंडीशन क्या है कि सेट ए से बस एक ही एरो निकलना चाहिए। देखो जैसे मतलब एक ही, मतलब क्या बोल सकते हैं, सेट ए का हर एक एलिमेंट बस आगे एक ही एलिमेंट से रिलेट हो सकता है, एक से ज्यादा नहीं हो सकता है। हाँ, आकांक्षा कोडोमेन ही बता रहा हूं मैं, इसमें बता रहा हूं, ठीक है ना। और कोडोमेन मतलब क्या होता है, जैसे डोमेन पूरा सेट ए होता है तो कोडोमेन क्या होता है आपका पूरा का पूरा सेट बी होता है, पूरा का पूरा सेट भी क्या आता है, कोडोमेन आ जाता है, ठीक है ना। रिलेटेड है नहीं है कुछ फर्क नहीं पड़ता, पूरा का पूरा सेट भी कोडोमेन होता है। But what is a range, range मतलब बस क्या आएंगे, related elements, related elements of a B, of a B, ठीक है ना। मतलब range is always a subset of क्या होता है, कोडोमेन होता है, ठीक है। आकांक्षा समझ गए होगा आपको कि कोडोमेन मतलब पूरा सेट बी होता है, डोमेन मतलब पूरा सेट वो होता ए होता है, मैं फंक्शन की बात कर रहा हूँ, और रेंज मतलब जो बी की एलिमेंट है, रिलेटेड एलिमेंट्स है। तो यहाँ पे अगर मैं डेफिनेशन ले रहा हूँ कुछ आगे देखो, जैसे अगले स्लाइड पे, ठीक है, देखो यहाँ पे चार क्वेश्चन दिए यहाँ पे, ठीक है। देखो अभी जो डोमेन होता है, डोमेन को अलग अलग नाम भी दिए उन्होंने, डोमेन को भी यहाँ पे मैं नाम लिख रहा हूँ, डोमेन भी बोलते हैं उसको, ठीक है, इनपुट भी बुलाते हैं या प्री इमेज भी बुलाते हैं, ठीक है, प्री इमेज भी बुलाते हैं। ये अलग अलग वर्ड, बस एक ही चीज़ है, बस नाम अलग अलग दिए हैं, कुछ फर्क नहीं पड़ता उससे। इसको आउटपुट बुलाते हैं या रेंज बुलाते हैं, ठीक है ना, जो रिलेटेड है उसके लिए बता रहा हूँ मैं। और क्या बुलाते हैं आगे, क्या बुलाते हैं उसको, इनपुट आउटपुट भी बुला, आउटपुट वो बोल दिया उसको, इमेज बुलाते हैं, ठीक है ना, इमेज लिखना भूल गया था, ठीक है, इमेज। तो तीन नाम है, डोमेन के लिए भी और कोडोमेन यहाँ पे अपना सेट ए के लिए भी और सेट बी के लिए। तो सेट ए और बी दोनों के बीच में क्या कुछ फंक्शन दिया हुआ है, ठीक है, ऐसा उनका कहना है कि ये फंक्शन है। तो हमें बताना है कि फंक्शन है कि नहीं है, नहीं है तो क्यों नहीं है। आपका टाइम स्टार्ट होता है अभी, ठीक है। जो पहला क्वेश्चन है ये वाला, ये फंक्शन है कि नहीं बताना है आपको, है तो क्यों है, नहीं है तो क्यों नहीं है, ठीक है। अगर ये समझ गए तो फिर बहुत सही है। ये सेकंड वाला है, ये फिर थर्ड वाला क्वेश्चन है और फिर ये फोर्थ वाला है। तो आपको हर एक केस में बताना है is it function और not. In each and every case you have to tell me that कि वो फंक्शन है कि नहीं है।
बहुत लोग देख रहे हैं, मैं तब तक रिक्वेस्ट कर रहा हूँ सबसे कि देखो चैट में आप अगर जाओगे तो बहुत स्टार्टिंग में हमने एक ये दिया था। आकांक्षा गलत है ना, फंक्शन कैसे होगा वन, वाई फंक्शन? स्टार्टिंग में हमने एक व्हाट्सएप ग्रुप का एक लिंक दिया हुआ है, उसको प्लीज़ ज्वाइन कीजिए सब लोग, क्योंकि जब का आपका एग्जाम होगा तो उस पर मैं आंसर की करूंगा पोस्ट, और आप भी वहाँ जो मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन है वहाँ पे भेज दोगे, ठीक है। श्रेया वन नंबर का फंक्शन नहीं है ना, हाँ एक, वेरी गुड। कौन कौन से फंक्शन है वो बताओ। देखो पहला फंक्शन क्यों नहीं है, मैंने ऑलरेडी बोला था कि सेट ए से बस एक ही एरो निकलना चाहिए। देखो यहाँ से कितने दो एरो निकल रहे हैं, देखो जीरो से कितने एरोज निकल रहे हैं, दो, तो नहीं होगा ना, समझ में आया? हर एक से बस एक ही एरो निकलना चाहिए, जीरो से दो निकल रहे हैं मतलब बात ही खत्म हो गई। बाकी कंडीशन चेक ही नहीं करने, मेरे दो कंडीशन है, हर एक एलिमेंट रिलेटेड होना चाहिए, हर एक रिलेटेड जीरो है, वन है, टू है, थ्री है। चेक्ड, फर्स्ट कंडीशन है check, very good. What is the next condition, हर एक में से एक ही एरो निकलना चाहिए। ओके, इससे एक निकल रहा है, इससे एक निकल रहा है, इससे एक निकल रहा है, ओ इधर से तो दो निकल रहे हैं, कैंसल, गलत है, फंक्शन नहीं है, one is not a function. Next one की बात करते हैं, डोमेन ये दिया और रेंज दिया। देखो मैं यहाँ आपके चेक ही नहीं कर रहा हूँ, सेट बी से मेरा कुछ लेना देना नहीं है, my only concern is a set A, मेरा सेट ए ही अकेला कंसर्न है, ठीक है। वन फंक्शन नहीं है, दो फंक्शन है, तीन फंक्शन नहीं है, चार फंक्शन है। आकांक्षा वेरी गुड, ठीक है, देखते हैं। देखो सेकंड में देखो रिलेटेड है, ए बी सी डी चारों रिलेटेड है, हर में से एक ही एरो निकल रहा है, एक दो तीन चार, ओके सेट है। यहाँ पे चेक नहीं कर रहा हूं मैं, कुछ लेना देना ही नहीं वहां पे मुझे, मुझे मेरा काम ये चेक करना है। Okay done, it's a function. Second वाला क्या है, फंक्शन है। थर्ड की बात करते हैं, फर्स्ट रिलेटेड है नहीं है, सेकंड है थर्ड है, कोई फर्क नहीं पड़ता, फर्स्ट ही नहीं है तो बात ही क्यों है, चेक ही नहीं करना है मुझे, it is not a function, not a function, ठीक है। लास्ट की बात करते हैं, फर्स्ट इज रिलेटेड है, सेकंड रिलेटेड है, थर्ड है, फोर्थ है, फिफ्थ है, रिलेटेड है सब, सब में से एक ही एरो निकल रहा है, निकल रहा है, okay good, it's a function, clear है। सीरज सबसे स्टार्टिंग में ग्रो दिया हुआ है लिंक, सबसे स्टार्टिंग में दिया हुआ है, अगर किसी के, किसी को वो कॉपी पेस्ट कर सकते हो तो प्लीज कॉपी पेस्ट कर दीजिए, ठीक है ना। आई थिंक दिख नहीं रहा हुआ ना, सबसे स्टार्टिंग में हो, ठीक है। मैं लास्ट में वापस एक बार पोस्ट कर दूंगा, लास्ट में एक बार पोस्ट कर दूंगा, या व्हाट्स अपना जो ग्रुप है अपना Conqueror Academy का या Qstudy पे, वहां पे भी लिंक भेज दूंगा मैं, तो आप प्लीज जैसे भी मिलता है आपको ऐसे आप ज्वाइन कर लीजिए, आगे भी लेक्चर में मैं बताने वाला हूँ और बाद में डिस्क्रिप्शन में भी ऐड कर दूंगा, ठीक है। तो ये क्लियर हुआ, फर्स्ट एंड ओनली फंक्शन कौन सा हो रहा है, second and fourth is function, ये दोनों नहीं है फंक्शन, क्लियर है, ठीक है। आगे चलते फिर अभी, हम्म, अभी देखो ये वाला क्वेश्चन है, करो फास्ट, ये thirty seconds, your thirty seconds fast.
सीरियस लिंक दिया देखो, गुलाब मालकर है, उन्होंने पेस्ट किया वहाँ पे, उस पर क्लिक करो, ठीक है। मतलब मैं वो वहाँ पे पेस्ट कर दीजिए, ठीक है, जल्दी से वहाँ पे दिया हुआ है, उस पर क्लिक कीजिए, मिल जाएगा आपको, ठीक है। थ्री एन देखो पहली चीज़ तो देखो, हाँ फास्ट हो जाएगा अभी देखो, पहला ए एन सी रिलेटेड है, बी नहीं है, not a function. Second वाला देखो है तो रिलेटेड है, बट यहाँ से दो एरो जा रहे हैं, not a function. Third से देखो है ऑफकोर्स, तीनों रिलेटेड भी है और सिंगल एरो जा रहे हैं। देखो मेरा बस कंसर्न फर्स्ट वाला है, ठीक है, सेट ए है, बी से कुछ लेना देना नहीं है, और ये वाला भी एक फंक्शन आएगा। वेरी गुड, बहुत लोगों ने इस बार आंसर आना चाहिए। Very good, one no, two no, three yes, four yes, very good Nisha, very good. चलो ठीक है, आगे चलते हैं। इजी वाला क्वेश्चन था बहुत, very good, very good Saloni. तो ठीक है, अभी कंसिडर the relation, तो उन्होंने देखो और पीछे वाले इसमें एक बता देता हूँ, ठीक है ना, दो जो फंक्शंस थे यहाँ पे, डोमेन एंड रेंज भी बता देता हूँ, ठीक है। तो डोमेन क्या हो जाएगा ये भी बता दो, इसमें डोमेन क्या आएगा बताओ, ये दोनों तो फंक्शन है ही नहीं, तो डोमेन रेंज चेक करने की जरूरत नहीं है। इसमें बताओ डोमेन क्या आएगा और रेंज क्या आएगा और को डोमेन क्या आएगा। देखो को डोमेन मतलब पूरा सेट बी होता है, पूरा का पूरा सेट बी क्या होता है आपका, को डोमेन होता है, ठीक है। को डोमेन मतलब पूरा का पूरा सेट बी होता है, तो सेट बी मतलब टू फोर सिक्स है। डोमेन मतलब क्या होता है, हर कोई रिलेटेड है, तो इस केस में भी सेट डोमेन क्या आ जाएगा, सीधा सीधा वन टू थ्री आ जाएगा, ठीक है। और रेंज क्या हो जाएगा इस केस में, टू फोर सिक्स ही होगा, ठीक है ना, क्योंकि तीनों रिलेटेड है। इस केस में भी सेम है, one comma two comma minus one, तीनों के तीनों क्या आ जाएंगे तुम्हारे डोमेन में आ जाएंगे, one comma two comma minus one, and range will be one comma four, range is one comma four, ठीक है। हम्म। चलो आगे चलते हैं। अभी ये डोमेन एंड रेंज का कंसेप्ट बताया हुआ है मैंने, और उसमें ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, वापस वापस ऑलरेडी बताया था ऊपर, ठीक है। हाँ ये वाला देखो, अभी ये वाले थोड़े घुमा फिरा के क्वेश्चन पूछे कि what is the domain of the following. देखो ये लेवल के क्वेश्चन मोस्टली नहीं पूछेंगे, बट आते हैं क्योंकि ट्वेल्थ के सिलेबस में उन्होंने इलेवंथ में आपको फंक्शन चैप्टर है, उन्होंने ट्वेल्थ का सिलेबस दिया और ये मैंने क्वेश्चन उसी से उठाए हुए हैं, ठीक है ना। मैं ये भी नहीं बोल रहा हूँ कि मैंने कहीं और से लिया, मैं आपको डायरेक्टली बता रहा हूँ, मैंने जो इलेवंथ स्टैंडर्ड का बुक है, टेक्स्ट बुक साइंस का, वहाँ से ये क्वेश्चन लिए हुए हैं। तो ऑफकोर्स उन्होंने दिए तो मैं भी पूछ सकते हैं, इसलिए मैंने इनको इंक्लूड किया हुआ है, ठीक है। तो देख लेते, देखो पहला केस है, देखो इसमें जब भी हम डोमेन की बात करते हैं, ऑलवेज कीप इन माइंड, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या होती है डोमेन में, हमें ये सोचना होता है कि देखो डोमेन को हमने ऑलरेडी बोला था कि इनपुट क्या है, ठीक है, इनपुट क्या है मतलब क्या क्या पॉसिबिलिटी है इनपुट की, एक्स की जगह क्या क्या पुट कर सकते हैं, ठीक है। डोमेन मतलब क्या होता है, all possible values of x होता है, ठीक है, all possible values of x. Range कभी नहीं पूछेंगे आपको, ठीक है, वो आता भी नहीं सिलेबस में, बट डोमेन हमेशा पूछेंगे। तो all values possible values of x अगर आता है तो एक्स की जगह क्या क्या इनपुट दे सकते हैं ये पूछा जाता है, सिंपल सा लॉजिक है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो ये क्वेश्चन में y is equal to कितना दिया हुआ है आपको, वन बाय एक्स दिया हुआ है, Y equals to क्या गिवन है आपको, वन बाय एक्स। तो क्या क्या पुट कर सकते हैं? देखो मैथ्स में, मैथ्स में सब कुछ अलाउड है, but one upon zero allowed नहीं है। मतलब अगर डिनोमिनेटर में जीरो आता है तो मैथ्स में ये अनडिफाइंड बोलते हैं, इसको क्या बोलाते हैं, अनडिफाइंड, कि ये डिफाइंड नहीं है, ठीक है ना। तो ये तीनों केस में क्या हो रहा है देखो कि यहाँ पे क्या डिनोमिनेटर में एक्स है, तो बस ये नहीं है कि एक्स जीरो नहीं होना चाहिए, एक्स आप कुछ भी पुट करो फर्क नहीं पड़ता, बस अगर जीरो पुट करता हो तो डिफाइन ही नहीं होगा ना। हमें क्या चेक करना है फंक्शन में, मतलब चेक क्या करना होता है कि डिफाइन है कि नहीं है। तो अगर मैं जीरो सब्स्टिट्यूट कर रहा हूँ तो डिफाइन नहीं होगा, तो यहाँ पे क्या नहीं आएगा, बस जीरो नहीं आएगा, उसको छोड़ के कुछ आ जाएगा। मतलब x belongs to all real number except क्या हो जाएगा, जीरो। देखो रियल नंबर का बहुत बड़ा सेट है, बहुत बड़ा सेट है जिसमें माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी सब नंबर्स आते हैं इंक्लूडिंग जीरो। तो मैंने उसमें से क्या कर दिया, जीरो माइनस कर दिया, मिल गया ना। जो बचे नंबर से कुछ भी पुट करो, one two three, any real number, positive negative, कोई फर्क नहीं पड़ता है। सेम थिंग सेकंड के लिए क्या आएगा बताओ फिर, what is the domain for second, करो चेक जल्दी से फास्ट। पहला मैंने कर दिया आपको, ठीक है, ठीक है, मैं थोड़ा लेट मेरा यहाँ पे चल रहा है, ठीक है ना, तो इसकी वजह से मैं वेट करता हूँ तीस सेकंड के लिए। आप ट्राई करो डोमेन के लिए। देखो ये वर्स्ट सिनेरियो में ले रहा हूँ, मुझे लग रहा है कि नहीं होगा, बट ट्वेल्थ के बुक में दिया है इसलिए मैं कवर कर रहा हूँ इसको। हमें कैसे चांस नहीं लेना चाहिए ना, ठीक है, जो इजी वाले चैप्टर्स उसमें से कोई भी टॉपिक पे चांस नहीं लेना चाहिए हमें। <coughs> सॉरी, <coughs> करो फिर fast. Very good Hitesh, Shreya, बहुत लोगों ने सही आंसर दिया, मतलब फंक्शन का कंसेप्ट आई थिंक बहुत अच्छे से समझ आया है, बट यही कि डोमेन का अगर समझ जाओगे तो बहुत सही हो जाएगा फिर, ठीक है। हम्म। करो ये वाला, ज़्यादा ही लेट चल रहा है क्या? और very good Mrunmay, very good Nisha, very good, very good Siraj, सही है, बहुत लोगों ने सही किया, ठीक है। मतलब एक्स माइनस टू क्या नहीं होना चाहिए, जीरो नहीं। नेक्स्ट वाला भी ट्राई करो, नेक्स्ट वाला भी ट्राई करो तब तक आप, ठीक है ना। नेक्स्ट वाला भी देखो, ये वाला भी ट्राई करो, तो x can't be equals to two, तो मेरा एक्स बिलोंग्स टू क्या आ जाएगा फिर, all real number except two. Very good Shreya, ठीक है, all real number extra except two. तो ये देखो x plus two and x minus three दिया हुआ है, तो नेक्स्ट वाले में क्या होगा, x plus two and x plus x minus three can't be equals to zero. तो इसका मतलब क्या होगा, x can't be equals to minus two and three. तो ये भी सिंपल लेवल के क्वेश्चन हो रहे हैं, तो x belongs to all real number except minus two comma three, ठीक है, ये वाले लिख लो जल्दी से, ठीक है, आगे कंटिन्यू करते हैं अभी। हाँ अभी देखो स्क्वायर रूट का कंडीशन है, ये भी क-, कम ही पॉसिबिलिटी बट है, दिया है उन्होंने। देखो ये वाला तो बिल्कुल नहीं आएगा, इसमें एक्चुअली बहुत सारे कंसेप्ट इंक्लूड होते हैं, बट ऐसा अगर आता है तो ध्यान दो कि स्क्वायर रूट के अंदर क्या होता है, हमेशा पॉजिटिव नंबर होता है, मतलब स्क्वायर रूट को निगेटिव नंबर नहीं चलता है, जीरो या पॉजिटिव होना चाहिए। मतलब जब भी स्क्वायर रूट के अंदर कुछ होता है समथिंग, देखो ऐसे ये जो ब्रैकेट होता है ना, it must be greater than equal to zero होना चाहिए। अंदर कुछ भी है, it must be greater than equal to क्या होना चाहिए, जीरो होना चाहिए।
ठीक है। तो सेम चीज़ यहाँ पे दिया है, एक्स माइनस टू दिया हुआ है, तो it must be greater than equal to zero है, तो x must be greater than equal to क्या होना चाहिए, टू होना चाहिए। ये आंसर है यहाँ पे, ठीक है, x must be greater than equal to two. तो एक क्वेश्चन देता हूँ और एक मैं यहाँ पे दिया है आपको <clears throat> एक्स प्लस फोर दिया हुआ है, करो जल्दी से ये वाला करो, डोमेन निकालना है आपको, ठीक है ना। ये पहला दिया है मैंने और ये सेकंड वाला वाई इज इक्वल टू दिया आपको थ्री एक्स माइनस एट। करो दोनों क्वेश्चन जल्दी से फास्ट। ऑल्सो माइनस टू, हाँ पिछले वाला क्या था टू माइनस टू कमा थ्री था, ये वाला क्वेश्चन करो अभी। दोनों क्वेश्चन करने हैं आपको, एक्स प्लस फोर भी करना है, एक्स, एक्स प्लस फोर भी करना है, x must be greater than equal to minus four, very good sir. और किसी का आया? Nisha, very good. Not equals to minus, equals to four नहीं है, greater than equal to minus. देखो सिंपल सा है कि एक्स प्लस फोर जो है greater than equal to zero होना चाहिए, मतलब x must be greater than equal to minus four, ठीक है। और सेकंड वाला क्या आ जाएगा, नॉट ओनली ग्रेटर ना, ग्रेटर देन और इक्वल टू इंपॉर्टेंट है चंद्रकांत, ठीक है ना। वहाँ पे देखो उसका मायने हर चीज़ का, ठीक है, ये ग्रेटर देन इक्वल टू का साइन का जो इंपॉर्टेंस है यहाँ पे, ठीक है, equals to greater than equal to zero होना चाहिए। तो three x is greater than equal to क्या आएगा, एट आएगा, तो x is greater than equal to क्या हो जाएगा, eight by three, not three by eight. Calculation mistake किया आपने वहाँ पे, ठीक है, एट बाई थ्री होना चाहिए, not a three by eight Suraj, Suraj, ठीक है, गुड, ठीक है, आगे कंटिन्यू करते हैं फिर नेक्स्ट इस पे चलते हैं, ठीक है। अभी यहाँ पे रेंज पूछा हुआ है यहाँ पे उन्होंने कि डोमेन ये दिया हुआ है और उन्होंने बोला है कि रेंज क्या है, ठीक है। देखो सीधा सीधा जो एरो डायग्राम होता है ना, ये वाला जो, इसे एरो डायग्राम बुलाते हैं, ठीक है ना। इस साइड में डोमेन में क्या दिया उन्होंने, minus three, minus two, minus one, zero, one, two, three, और इस साइड में क्या दिया हुआ है आपको, वाई है, ठीक है ना, ये वैल्यूज ऑफ एक्स और ये वाई है, और बीच में फंक्शन दिया है। रिलेशन क्या दिया आपको, टू एक्स प्लस वन दिया हुआ है, ठीक है। मतलब जब values of x minus three रहेगी, वैल्यू क्या रहेगी, माइनस थ्री, तो minus, two into minus three minus six plus one minus five, तो आपका माइनस थ्री किससे रिलेटेड हो रहा है, माइनस फाइव से। नेक्स्ट क्या दिया, minus two, minus two to ज़ा फोर, कितना आ जाएगा, माइनस थ्री, ठीक है ना। फिर मैं माइनस वन पुट कर रहा हूँ तो माइनस वन के साथ कितना आ जाएगा, माइनस टू और प्लस वन माइनस वन हो जाएगा। देखो two into minus one plus one तो प्लस वन हो जाएगा, जीरो पुट करेंगे तो क्या आ जाएगा, वन ही आ जाएगा, ठीक है ना। वन के साथ क्या आ जाएगा आपका, वन पुट करोगे तो कितना आ जाएगा, थ्री आ जाएगा। उसके बाद टू पुट करोगे तो कितना आ जाएगा, फाइव आ जाएगा, और थ्री पुट करोगे तो कितना आ जाएगा, सेवन आ जाएगा। तो ये पूरा रेंज हुआ ना सबके सब रिलेटेड। तो रेंज में क्या आ रहा है मेरा, minus five, minus three, minus one, one, three, five, seven, ठीक है, ये गिवन है, क्लियर है, देख लो अच्छा से, सिंपल सा क्वेश्चन था, ठीक है। आगे चलते हैं अभी। <coughs> हाँ ये रेंज में दिया हुआ है, सेम पिछले वाला ही है, तो आपको एज अ होमवर्क के लिए छोड़ देता हूँ मैं, क्योंकि आगे मुझे अच्छे अच्छे क्वेश्चन कवर करना है, तो इस पर टाइम वेस्ट करेंगे तो होंगे नहीं। ये देख लीजिए आप, स्क्रीनशॉट निकाल के सॉल्व करने, करने का ट्राई कीजिए। अगर नहीं हो रहा है तो you can always ask me, ठीक है। मेरा नंबर आई थिंक सबके पास होगा ही, तो वहाँ पे आप डायरेक्टली मुझे क्वेश्चन पूछ सकते हो, ठीक है। यही टाइप के आएँगे ऑफकोर्स रुपेश, SETS RELATION में यही है। और मैंने देखो ये जो क्वेश्चन लिए है ना रुपेश, ट्वेल्थ के बुक से सीधे सीधे लिए हुए, तो ऐसा नहीं कि मैं किसी वेबसाइट से उठा रहा हूँ, उनके बुक से ही मैंने लिया हुआ है। और उन्होंने क्लियरली आपका, अगर आप देखोगे जो पीडीएफ फाइल है जो महाराष्ट्र सीईटी गवर्नमेंट मतलब सीईटी डीटीए के साइट पे दी हुई है, तो उस पर उन्होंने क्लियरली मेंशन किया है कि टिल ट्वेल्थ सिलेबस, ठीक है। तो महाराष्ट्र बोर्ड का ही उन्होंने बोला हुआ है, तो वही कंसिडर किए हैं हमने यहाँ पे। अभी देखो टाइप्स ऑफ FUNCTION की बात कर रहा हूँ, ये एक इंपॉर्टेंट है। देखो टाइप्स ऑफ FUNCTION में चार FUNCTION के टाइप है मेनली, एक वन वन है, एक होता है मेनी टू वन है। तो वन वन मतलब क्या होता है, जैसे देखो ऑलरेडी ये कंडीशन तो क्लियर है कि यहाँ से भी एक एरो निकलना चाहिए, ठीक है, और तीनों रिलेटेड होने चाहिए, ये तब FUNCTION होता है। तो वन वन में उन्होंने क्या कर दिया और एक चेंज क्या कर दिया कि यहाँ से भी पीछे अगर एक एरो जा रहा है, मतलब देखो यहाँ भी एक ही एलिमेंट अगर रिलेटेड है, then called as a one one. देखो वन टू वन, ये एक जो है बस एक से रिलेटेड है, समझ में आ रहा है, यहाँ का एक उधर से एक से रिलेटेड है, then it is called as a one one FUNCTION. Clear है। तो डोमेन ऑफकोर्स क्या रहेगा, ए बी सी। डोमेन क्या रहेगा ऑफकोर्स ए बी सी। उसके बाद क्या आ रहा है आपका, उसके बाद क्या आ रहा है आपका कोडोमेन हो रहा है। कोडोमेन है आपका वन टू थ्री फोर है, कोडोमेन इज वन टू थ्री फोर, और उसके बाद क्या आपका रेंज इज वन टू थ्री, ठीक है, फोर नहीं आएगा। क्लियर है यहाँ तक। तो वन टू वन का मतलब क्या हुआ कि ए बी सी जो है हर एक यहाँ मतलब हर एक इमेज का एक ही प्री इमेज हो सकता है ऐसे, ठीक है ना, मतलब ये वन और किसी से रिलेट नहीं हो सकता ऐसे, मतलब ये इसके साथ रिलेटेड है ऐसा नहीं हो सकता। मेनी टू वन आपको क्लियर हुआ, उसका उल्टा हुआ है ना, जैसे यहाँ पे कम से कम एक एलिमेंट दो और दो से ज़्यादा एक ही एलिमेंट से क्या होना चाहिए, रिलेटेड होना चाहिए, ठीक है। यहाँ के जो एलिमेंट है कम से कम एक एलिमेंट दो और दो से ज़्यादा एलिमेंट के साथ होना चाहिए, रिलेटेड होना चाहिए, तो उसको बोल सकते हैं हम। आगे चलते हैं अभी अगले इसमें ऑन टू दिया हुआ है। देखो ऑन टू मतलब क्या होता है, जब मेरा रेंज और कोडोमेन इक्वल है, मेरा रेंज एंड कोडोमेन क्या दिया हुआ है, इक्वल दिया हुआ है, then called as a onto FUNCTION. Range हमें पता है यहाँ पे ए बी सी डी मेरा क्या हो जाएगा, रेंज हो जाएगा, range will be A B C D, और मेरा, अ, कोडोमेन क्या हो जाएगा यहाँ पे ए बी सी डी है, तो क्या हो रहा है दोनों इक्वल हो रहे हैं। और इनटू मतलब क्या है, जहाँ पे रेंज एंड कोडोमेन इक्वल नहीं है, जहाँ पे रेंज एंड कोडोमेन क्या नहीं है, इक्वल नहीं है, ठीक है, ये वाला कंसेप्ट है। नेक्स्ट वाला ट्राई करो। देखो यहाँ पे चार क्वेश्चन दिए हुए हैं ए बी सी डी, तो आपको बताना है कौन सा डोमेन है कौन सा कोडोमेन है, sorry into one one and onto वो बताना है आपको, करो जल्दी से।
यस।
देखो, अ, एक चीज़ बताना भूल गया था आपको मैं, आपका जो वन वन होता है ना, one one, it is called as a injective, ठीक है ना। वन वन फंक्शन को क्या बुलाते हैं हम, इंजेक्टिव बुलाते हैं, ठीक है। जो वन वन होता है उसको ही one one, one two one को ही क्या बुलाते हैं, इंजेक्टिव बुलाते हैं। सर्जेक्टिव मतलब ऑन टू होता है, ठीक है ना। मतलब पहला जो एग्जाम्पल है यहाँ पे, the first one is, the first one is, ठीक है, सॉरी, ठीक है, फर्स्ट वन जो है आपका ये वन वन भी है और ऑन टू भी है, ठीक है, इसलिए मैंने आपको गेस करने के लिए बोला था, वही है, ठीक है, जो इंजेक्टिव भी है और सर्जेक्टिव भी है। फर्स्ट वन देखो चारों के चारों रिलेटेड है और एक से ही रिलेटेड, तो वन वन तो हो गया, और चारों मतलब यहाँ पे domain and, uh, sorry, codomain and range भी इक्वल है, कोडोमेन एंड रेंज इक्वल, इसलिए क्या हो जाएगा, ऑन टू हो जाएगा। तो पहला एग्जाम्पल क्या है तुम्हारा, surjective as well as injective. अभी नॉन सर्जेक्टिव मतलब क्या है, चारों रिलेटेड है, मतलब वन वन तो है, इंजेक्टिव तो है, ठीक है ना, ये वन वन तो है, बट इसको ऑन टू नहीं बुला सकते ना, क्योंकि डी का, अ, प्री इमेज है ही नहीं यहाँ पे, तो डी नहीं आ रहा है, मतलब कोडोमेन एंड रेंज इक्वल नहीं है, तो इसको ऑन टू नहीं बुलाएँगे, इसको क्या बुलाते हैं हम, इन टू बुलाते हैं, नॉन सर्जेक्टिव बुलाते हैं, ठीक है ना। इन टू को क्या बुलाते हैं, नॉन सर्जेक्टिव। तो वन वन एंड इन टू हो गया। नेक्स्ट वन देखो, अभी ये, ये वन वन नहीं है, तो मतलब वन वन को नहीं है तो उसको क्या बुलाते हैं, नॉन इंजेक्टिव। वन वन को इंजेक्टिव बुलाते हैं, नॉन, अ, मेनी टू वन को क्या बुलाते हैं, मेनी टू वन को क्या बुलाते हैं, नॉन इंजेक्टिव, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा आपका, ये जो दिया है ये this is a non injective, but यहाँ पे देखो कोडोमेन एंड रेंज तो इक्वल है, इसलिए ऑन टू हो जाएगा, ठीक है ना, ऑन टू भी हो जाएगा और क्या हो जाएगा, मेनी टू वन, ठीक है, ये हो गया। और लास्ट वाला जो आपका मेनी टू वन भी हो रहा है आपका, ठीक है ना, देखो ये दो है, और but codomain and range equal नहीं, इसलिए क्या हो जाएगा, इन टू भी हो जाएगा, ठीक है। तो इसलिए उसे नॉन सर्जेक्टिव भी बुलाते हैं और नॉन इंजेक्टिव बुलाते हैं। तो ये चार्ट से आपको सब क्लियर हुआ होगा, ठीक है, बस साथ में बोला हुआ है, ठीक है। आप जो बता रहे हैं very good, one is onto, two three four is into, two three four into नहीं होगा ना, देखो ना आपका, अ, सी बी क्या आ जाएगा, ऑन टू आ जाएगा ना, देखो ना ए बी सी दिया हुआ है, अ, कोडोमेन एंड रेंज दोनों इक्वल है यहाँ पे, तो वो भी क्या हो जाएगा, ऑन टू हो जाएगा, ठीक है। वेरी गुड निशा। तो ये साथ में पूछा जाता है, वन वन ऑन टू ये जो होता है ना, ये साथ में, और ऐसा ही ग्राफ दिया जाएगा, ये भी बुक का ही क्वेश्चन है, तो मैं ऑलरेडी बता रहा हूँ, मैंने टेक्स्ट बुक से ही लिया हुआ क्वेश्चन, तो आपको प्रैक्टिस के लिए भी सही हो जाएगा, ठीक है। अभी next one is inverse function उन्होंने दिया हुआ है, तो इनवर्स के लिए मैं देखो ये बता रहा हूँ, यहाँ पे डेफिनेशन है, पर उससे बेस्ट आपको निकालने के लिए आता है इनवर्स फंक्शन क्या है एग्जाम में, तो बेस्ट है मेरे पास ये वाला एग्जाम्पल। देखो जब भी आपको दिया है क्वेश्चन में इनवर्स निकालने के लिए, तो ऑलवेज कीप इन माइंड, बस x की जगह y रिप्लेस करो, तीन स्टेप में बता रहा हूँ, replace x as a y and y की जगह x रिप्लेस करो, ठीक है, x की जगह y, y की जगह x रिप्लेस करो and solve for y, and solve for y, जो आपका y आएगा वही क्या रहेगा आपका f इनवर्स ऑफ x रहेगा। जो भी आपका y आएगा वही क्या रहेगा आपका f इनवर्स ऑफ x। जैसे एग्जांपल दिया यहाँ पे देखो, y इज इक्वल टू कितना दिया है, सेवन एक्स माइनस फोर, तो y की जगह क्या आया मेरा x equal to seven a y minus four. Simplify करना है y की जगह, ठीक है, y के लिए सॉल्व करना है, तो मेरा सेवन वाई इक्वल टू कितना आएगा एक्स प्लस फोर, तो मेरा y इक्वल टू कितना हो जाएगा x plus four by seven. Done, इतना सा सिंपल है, ठीक है, इतना सिंपल सा क्वेश्चन है ये। <coughs> सॉरी, <coughs> देखो और एक देता हूँ मैं, y इक्वल टू दिया है मेरा थ्री एक्स माइनस फाइव, तो इसका इन्वर्स क्या हो जाएगा, व्हाट इज द इनवर्स, इसकी जगह x, ये थ्री वाई माइनस फाइव हो जाएगा। सॉल्व करो y के लिए, तो मेरा थ्री वाई इक्वल्स टू कितना हो जाएगा एक्स प्लस फाइव, तो मेरा y इक्वल्स टू कितना आएगा one by three x plus five, ठीक है। सिंपल सा क्वेश्चन है यहाँ पे भी। आगे चलते हैं। हाँ, अभी यहाँ से क्वेश्चन बैंक स्टार्ट हो रही है। हर एक क्वेश्चन को मैं तीस सेकंड दे रहा हूँ, उससे ज़्यादा नहीं, जल्दी जल्दी करने आपको, ठीक है, जल्दी जल्दी करने, फास्ट। पहला क्वेश्चन दिया आपको, x union three comma four दिया है, x union, x union three comma four दिया है और आगे one two three four five six दिया है। Which is the following is true. बहुत ईजी वाला क्वेश्चन है। स्मॉलेस्ट सेट देखो, अगर मैं वन टू फाइव सिक्स लेता हूँ, देखो थ्री कॉमा फोर तो दिया हुआ है ऑलरेडी। स्मॉलेस्ट सेट मतलब जो थ्री कॉमा फोर छोड़ के कोई भी अगर सेट आता है और उसके साथ यूनियन बना लेता हूँ तो आंसर मेरा सही हो जाएगा, ठीक है। आ रहा है आंसर, तो मेरा वन टू फाइव सिक्स होना चाहिए आई थिंक, ठीक है। और ग्रेटेस्ट सेट क्या होगा, खुद पूरा ये अगर मैं लिख देता हूँ पूरा का पूरा तो भी चल जाएगा। तो मतलब एक्स ग्रेटेस्ट क्या हो सकता है, one two three four five six हो सकता है, तो option A is the answer, ठीक है। वेरी गुड श्रेया। सी नहीं होगा ना आंसर, सी क्यों आएगा, ठीक है, वन टू फाइव सिक्स होगा। नेक्स्ट वाला देखो एम्प्टी सेट है, ए इज एम्प्टी सेट बोला हुआ है, तो उन्होंने ये पावर सेट है, पी मतलब पावर सेट है, तो पावर सेट ये जो पहला पावर सेट है उसका वापस पावर सेट लिया और वापस उसका पावर सेट लिया हुआ है, तो हमें एन पूछा हुआ है, तो हमें number of P of P of P of A चाहिए, ठीक है। देखो आपका एन ऑफ ए जो है, एन ऑफ ए जो गिवन है वो है वन दिया हुआ है, सॉरी जीरो दिया हुआ है, सॉरी जीरो कुछ नहीं है मतलब जीरो ही है, ठीक है। तो पहला जो n of P of A होगा मेरा, ठीक है, n of P of A जो होगा वो क्या आएगा, टू रेस टू जीरो हो जाएगा, जो कि क्या आएगा वन आएगा। तो ये वाला सेट हो गया, ठीक है। अभी नेक्स्ट वाला देखो, मतलब n of P of A one है, नेक्स्ट वाला वापस उसका अगर मैं P, P of P of A ले रहा हूँ, ठीक है, मतलब उसका n of P of P of A ले रहा हूँ, तो मतलब क्या हो रहा है, टू रेस टू क्या आएगा, वन आएगा, मतलब टू हुआ, मतलब पहले दोनों पी चले गए। अभी लास्ट वाली पी की बात है, वापस एक पी ले रहा हूँ मैं, P of P of A ले रहा हूँ और उसका वापस क्या ले रहा हूँ, एन ले रहा हूँ। देखो वापस डेफिनेशन अप्लाई करते जा रहा हूँ, तो टू रेस टू क्या होना चाहिए, टू होना चाहिए, तो कितना आया, फोर आया, मतलब थर्ड वाला पी भी चला गया, तो ऑप्शन क्या आ जाएगा, डी। वेरी गुड, बहुत लोगों का आया था, अरे बाप रे मेरे पहले आ गए। <laughs> सही है सही है, गुड। नेक्स्ट वाले पे चलते हैं, देखो नेक्स्ट दिया A and B two SETS है, ठीक है। तो ए माइनस बी दे रहा, दिया है मेरा A, N of A minus B is eight plus two x है, N of B minus is six x दिया हुआ है, और ए इंटरसेक्शन बी दिया है मुझे एक्स, तो N of A equals to N of B बोला है उन्होंने। Then what is the A intersection B. देखो अगर मैं वेन डायग्राम से बता रहा हूँ आपको, ठीक है, ये मेरा सेट ए और ये मेरा सेट बी है, ठीक है ना। तो मेरा जो सेट ए, देखो ये ए सेट ए, ये मेरा बी है, और ये क्या आ जाएगा मेरा बीच वाला ए इंटरसेक्शन बी, ठीक है, ए इंटरसेक्शन बी। तो उनके अकॉर्डिंग ए इंटरसेक्शन बी तो एक्स है, मेरा ए जो है N of A minus B, मतलब इतना वाला रीजन है, ये वाला region N of A minus B जो रीजन है डार्क वाला, वो क्या है मेरा एट प्लस टू एक्स है, और ये वाला जो है ना ऐसे वाला देखो, ये वाला, ये वाला क्या है मेरा सिक्स एक्स है। तो उनके according N of A is N of B है, मतलब N of A is equal to N of B, मतलब ये वाला भी इंक्लूड होना चाहिए। तो मेरा N of A is nothing but क्या हो जाएगा, ऑलरेडी बोला था मैंने, N of B minus A plus क्या होता है N of A intersection B होता है, ठीक है ना। तो मतलब क्या आ जाएगा eight plus two x plus x हो जाएगा। सेम चीज़ सेकंड वाले के लिए क्या आएगा N of B, Saloni D, very good आपका आया आंसर। फिर ए माइनस बी जो है, सॉरी बी माइनस ए है, प्लस क्या आ जाएगा N of A intersection B, ठीक है। हम्म। तो क्या हो जाएगा आपका सिक्स एक्स प्लस एक्स हो जाएगा। तो मेरा क्या हो रहा है यहाँ पे देखो eight plus three x is equal to कितना हो रहा है सेवन एक्स, तो फोर एक्स इक्वल्स टू कितना आ जाएगा एट, तो एक्स इक्वल्स टू कितना हो जाएगा टू हो जाएगा। तो एक्स तो टू आ रहा है ना, उन्होंने ये इंटरसेक्शन भी पूछा जो कि एक्स है मेरा, तो डी ऑप्शन होना चाहिए, नन ऑफ दिस दिया ही नहीं वहाँ पे, ठीक है ना। वेरी गुड, बहुत लोगों का आया था। आगे चलते हैं। <coughs> देखो नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है यहाँ पे, जल्दी से वेन डायग्राम से ट्राई करो, इसको भी वेन डायग्राम से ट्राई करना फास्ट। क्या दिया आपको A and B which of the simple expression दिया। देखो ये यूनिवर्सल सेट है, ये मेरा ए दिया है, ये मेरा बी दिया हुआ है, ठीक है, ये सेट ए ये बी है। According to first A intersection B, क्या बोला ए इंटरसेक्शन बी, चलो ठीक है ए इंटरसेक्शन बी ले ले लिया मैंने, ठीक है। उसके बाद क्या बोला ए इंटरसेक्शन बी कॉम्प्लीमेंट। अभी ए इंटरसेक्शन बी कॉम्प्लीमेंट हमने देखा था एक्चुअली, अगर आपको ऊपर याद होगा तो देखो बी कॉम्प्लीमेंट मतलब पूरा आ जाएगा और बट इंटरसेक्शन है, तो ए इंटरसेक्शन बी कॉम्प्लीमेंट मतलब ये वाला रीजन आ जाएगा। देखो ध्यान दो, हमने एक दिया था ए इंटरसेक्शन बी कॉम्प्लीमेंट, वहाँ पे मैंने मेंशन भी किया था it's equals to A minus B होता है, और ए इंटरसेक्शन बी कॉम्प्लीमेंट को भी मैंने मेंशन किया था, ये क्या होता है आपका बी माइनस ए होता है, याद है। तो ये वाला रीजन हो जाएगा, ठीक है। तो अगर आप देखोगे तो ये पूरा क्या हो रहा है आपका ए यूनियन बी हो रहा है ना एक्चुअली, तो ऑप्शन क्या हो जाएगा बी हो जाएगा। देखो वेन डायग्राम से कितने फास्ट हो गए आपका option B, very good Shreya, very good, ठीक है ना, बहुत इजीली आ गया है। अगर कंसेप्ट अच्छे से क्लियर है तो बहुत फास्ट हो जाएगा, ठीक है। वेन डायग्राम बहुत इंपॉर्टेंट है, वैसे देखा जाए तो अच्छे लेवल का क्वेश्चन है बहुत, ठीक है। नेक्स्ट वन दिया देखो आपको यूनियन दिया है वन टू थ्री, यूनियन दिया वन टू थ्री। देखो अगर आपको लेक्चर अच्छा लग रहा है, समझ में आ रहा है तो प्लीज़ लाइक भी कीजिए, किया करो, ठीक है ना, तो आगे भी बहुत बच्चे तक पहुंचेगा। और अगर आपके फ्रेंड्स भी है तो उनको आप शेयर भी क्या करो, टोटली फ्री हम ये कर रहे हैं यहाँ पे, ठीक है।
तो अगर सबको अच्छा लग रहा है लेक्चर तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करो, ठीक है। तो यूनियन दिया आपको वन टू थ्री, तो पी ऑफ ए जो है मेरा पावर सेट ऑफ ए, तो पावर सेट ऑफ ए जो होगा मेरा पी ऑफ ए क्या आएगा, देखो मैं लिख देता हूँ यहाँ पे, वन आएगा, फिर टू आएगा, फिर वन कॉमा टू आएगा, ठीक है, और क्या आएगा फाइव सेट आएगा। और उन्होंने बोला है कि देखो पी ऑफ ए डैश बोला हुआ है, तो इसका भी यूनियन का क्या आ जाएगा, पावर, पावर ऑफ यूनियन क्या होगा, देखो दोनों का लिखना है ना, आठ एलिमेंट आ जाएंगे उसमें, टू थ्री, सॉल्व कर रहा हूँ मैं पूरा आपके लिए, ठीक है, वन कॉमा टू, आप भी ट्राई करो। उसके बाद क्या आएगा वन कॉमा थ्री, उसके बाद टू कॉमा थ्री, और लास्ट में क्या आएगा, मतलब लास्ट दो क्या आएंगे, one two three and five, ठीक है ना, दो हो रहा है। तो उन्होंने बोला देखो ये वाले एलिमेंट छोड़ के, मतलब ये हट गया, उसके बाद ये हटा, उसके बाद क्या हुआ वन टू हट गया और फाइव सेट हट गया, ठीक है ना। बचा क्या मेरा थ्री आ रहा है, थ्री, चलो सब में आ रहा है, one three one three one three okay आ रहा है वन थ्री, उसके बाद two three, okay two three भी आ रहा है, उसके बाद वन टू थ्री, इसमें फाइव एक्स्ट्रा आ रहा है तो फाइव नहीं चाहिए हमें, two three one three and one two three चाहिए, तो बी हो जाएगा, ठीक है, ये ठीक है। आगे चलते फिर नेक्स्ट वन दिया, देखो एन ऑफ ए और एन ऑफ बी दिया है, तो मैं दो चार क्वेश्चन आपको होमवर्क के लिए छोड़ रहा हूँ और आप, अ, प्रैक्टिस करके उनको करवा लो, ठीक है ना। इसके बाद देखो एक एक स्लाइड में चेंज करते जा रहा हूँ, तो प्लीज़ आप ये करवा लीजिए बाद में, और बाद में आप आंसर पूछ सकते हैं, मैं वहाँ पे पोस्ट करवा दूंगा, ठीक है। इजी वाले क्वेश्चन से आप आराम से कर सकते हो। लास्ट के मैंने इनवर्स के लिए दिए, देखो इनवर्स का भी बहुत ईजी वाला है ये, अगर देखना है तो आराम से कर सकते हो। देखो एच ऑफ एक्स मतलब इसको वाई जैसे ट्रीट करना है, तो वाई इक्वल्स टू कितना दिया आपको, फाइव माइनस नाइन एक्स दिया हुआ है, फाइव माइनस नाइन एक्स दिया हुआ है। तो अगर आप सॉल्व करते हो, देखो इसकी जगह एक्स और इसकी जगह वाई आ जाएगा, तो सिंप्लीफाई करके कितना हो जाएगा आपका five minus x divide by क्या आ जाएगा नाइन। तो सेकंड क्वेश्चन भी वैसे ही करना है, सेकंड क्वेश्चन भी वैसे ही करना है, ये वाले भी वैसे ही करना है, ठीक है। तो मैं एक इंपॉर्टेंट नोटिस बताने वाला हूँ, उसके लिए मैं थोड़ा फास्ट कर रहा हूँ, ठीक है। देखो अभी मैंने ऑलरेडी जो टेस्ट सीरीज था हमारा वो टू हंड्रेड रुपीज़ का, तो मैंने कूपन कोड सब हटा दिया है। ऑलमोस्ट वन, अ, अभी ये बता रहा हूँ मैं कि वन फिफ्टी प्लस स्टूडेंट ने ये कोर्स बाय किया हुआ है अभी तक, ठीक है। तो वन फिफ्टी प्लस स्टूडेंट ने अभी तक बाय किया हुआ है, तो अभी ये प्राइस मैंने वन फोर्टी नाइन अगले पाँच छः दिनों के लिए कर दिया है, तो उसमें अभी forty plus test series add किए हुए हैं, ठीक है। और नेक्स्ट वन इज, अभी बहुत बच्चों ने अभी तक टेस्ट सीरीज लिए नहीं है और किसी और क्लास के लेके रखे हुए हैं, तो इसके लिए मैं एक, अ, आज, अ, ट्वेंटी वन से, ट्वेंटी वन से एक कर रहा हूँ कि ये देखो रीजनिंग मैथ्स का तो मैं यहाँ पे कवर कर रहा हूँ, बट बहुत बच्चों का ये था कि सर आप रीजनिंग या कंप्यूटर ये सब्जेक्ट करवा नहीं रहे हो, ठीक है। तो एक्चुअली इतना कम समय में पॉसिबल नहीं था, बट आपके लिए मैं reasoning, English and computer awareness इनके फ्री में जो हमारे यहाँ पे जो ऐप है Qstudy का, यहाँ पे जो वीडियो लेक्चर्स अपलोड किए हैं, रात को नौ से सुबह नौ तक मैं फ्री में अपलोड कर दूंगा, मतलब वहाँ पे लॉक है वो सब वीडियोस तो अनलॉक कर दूंगा। तो वो ट्वेंटी वन से ट्वेंटी टू में ये सब वीडियोस अनलॉक रहने वाले, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप। और वहाँ पे मैंने फुल मॉक टेस्ट रखे हुए हैं हंड्रेड क्वेश्चंस के, जो आपका पैटर्न है हंड्रेड क्वेश्चन का, ये सेम एज आपका जो एम सी सी का पैटर्न है उससे बना है और सेम सिलेबस यहाँ पे हमने कवर किया हुआ है। तो ये क्वेश्चंस करने वाले हैं। तो आपको क्या करना है, ये टेस्ट मैं ओपन रखने वाला हूँ नाइन पी एम से नाइन ए एम तक। ये डेट्स दिए मैंने यहाँ पे हर एक टॉपिक्स के लिए। तो आपको जो टॉपिक लग रहा है कि आपको रिवीजन की रिक्वायरमेंट है, उस हिसाब से आप उस दिन उस दिन के लिए ये ओपन करके रखिए या उस दिन आप जाके ये लेक्चर्स देख सकते हो। ये पूरा वहाँ पे ओपन रहेगा उस टाइम के लिए। तो प्लीज़ ये पूरा फ्री में दे रहा हूँ मैं, तो आप इसका प्लीज़ देख लीजिए वापस अच्छे से, ठीक है। रिवीजन के लिए दे रहा हूँ मैं सबको। और जो लिंक दिया था मैंने व्हाट्सएप का, वहाँ पे वापस भेजा है, उस पर क्लिक कीजिए और कनेक्ट कीजिए ग्रुप को, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। कुछ होगा तो प्लीज़ बोल दीजिए, ठीक है। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट वन है, ठीक है। चलो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, थैंक यू.